Good afternoon, good afternoon, good afternoon. स्वागत है आप सभी का Bihar अड्डा में। कैसे हैं आप सभी छात्र? उम्मीद कर रही हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। सोनू, नीतीश, विजेंद्र, दिशु, राम चौबे जी, बी आर ब्लॉगर जी, सीमा, सती रानी, नीतीश, अन, अंजीला, ऐश्वर्या, विवेक, निशा, राहुल, पूनम, आप सभी को राधे राधे, आप सभी को प्रणाम। अर्चना, शीलू पोद्दार जी, संतोष, आकांक्षा, कश्यप जी, आ, बिल्कुल कश्यप जी बिल्कुल आएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं हमारी आज की क्लास। मुझे पता है आप सभी लोग बहुत ज़्यादा उत्सुक होंगे आज की क्लास के लिए। पीछे आप बैकग्राउंड देख रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा मैंने इस बार पैटर्न बदला है। इस बार हम जो प्रश्न करेंगे वो तरीके अलग होंगे प्रश्न करने के, तो कुछ मज़ा आने वाला है आप लोगों को और काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें मिलेंगी आप लोगों को। तो तैयार हैं सभी लोग? एक बार जोरदार तरीके से बोल जरूर दीजिए कि हम STET के लिए तैयार हैं और STET में हम खूब बढ़िया तरीके से पढ़ाई करेंगे। तो एक बार सभी लोग आ, सेशन को, क्लास को शेयर कर दीजिए उन सभी स्टूडेंट्स के साथ जो तैयारी कर रहे हैं bihar STET के लिए या संगीत की किसी अन्य परीक्षा के लिए भी। सभी एक बार सेशन को शेयर जरूर कर दें। दिशु उसके बारे में बताऊंगी, बिल्कुल बताऊंगी, अभी नहीं, पहले हम क्लास करेंगे उसके बाद हम बात करेंगे। ओके? <clears throat> बात करेंगे, बात करेंगे, पहले जो जरूरी चीज़ है उस पर बात करेंगे। पहले हम यहाँ तो पढ़ लें, यहाँ पढ़ेंगे तो बाकी जगह भी पढ़ ही लेंगे, ठीक है। चलिए सभी लोग तैयार हैं? एक बार थंब इंप्रेशन के साथ जरूर बताएं कि आप सभी लोग तैयार हैं। और एक चीज और, आज आपकी पहली कक्षा है। हाँ, इससे पहले हम एक मैराथन ले चुके हैं STET की, लेकिन मैं आप सभी लोगों से एक विनती करना चाहूंगी, कृपया कोई भी मुझे मैम न बुलाए, सभी लोग कृपया मुझे दीदी बुलाएं। मैं जिनसे बड़ी हूँ उम्र में उन्हें भी, और जो जिनके उम्र में बराबर हूँ या छोटी हूँ वो भी सम्मानजनक तरीके से आप लोग मुझे मैम बुलाते हैं। उससे बेहतर है कि आप मुझे आ, ऐसे उच्चारण की दृष्टि से देखें तो मेरे लिए बेहतर शब्द है मैम से ज़्यादा दीदी। मुझे थोड़ा अपनापन महसूस होता है, आप लोगों से जुड़ाव महसूस होता है। और कुछ शब्द ऐसे होते हैं ना हिंदी के, हमारी भाषा के, हमारी मातृभाषा के, हमारे अपने शब्द, जिन शब्दों से हमें पर्सनल जुड़ाव ज़्यादा महसूस होता है, तो वो वो महसूस करना चाहती हूँ मैं, और उसे महसूस करने के लिए आप लोग मुझे कृपया दीदी ही बुलाइएगा, बहुत अच्छा लगता है मुझे। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, बाकी सभी को भी गुड आफ्टरनून। लैंग्वेज पेपर हटा दिया हम लोग। ना ना निगमपाल जी चिंता मत करिए, सब ठीक रहेगा, बेफिक्र रहिए। मैंने आपसे पहले भी कहा था उतना डरने की आवश्यकता नहीं है, चीज़ें अच्छी रहेंगी, डोंट वरी, ठीक है। पेपर टू की प्रिपरेशन भी सुमित जी इसी क्लास में होगी। पेपर वन पेपर टू दोनों का मैं एक साथ तैयारी कराऊंगी, उसके लिए अलग अलग तैयारी की आप लोगों को जरूरत नहीं है। कुछ एक चीजें हैं जो पेपर टू में थोड़ी सी अलग होंगी, वो भी मैं यहीं पर कवर अप कराऊंगी, ठीक है। चलिए शुरू कर लेते हैं क्लास को, और मजा आने वाला है। हमारी रोज की क्लासेस में आप पीछे जो देख रहे होंगे उसमें एमसीक्यूज नहीं है, तो आप सभी लोगों को थोड़ा सा आ, अपनी सीट बेल्ट बांध कर बैठना है, मैं आम भाषा में कहूँ तो, और सभी लोग कॉपी पेन लेकर के बैठिएगा। मेरी क्लास में बिना कॉपी पेन के लेकर के, मतलब बिना कॉपी पेन के बैठेंगे तो काफ़ी नुकसान होगा, कॉपी पेन लेकर के बैठेंगे तो काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा एग्जाम के समय पर। और देखिए सिर्फ इतना ही नहीं कि आपको STET में फ़ायदा होगा, आप जो बीपीएससी ट्री थ्री देंगे उसमें भी आपको बराबर लाभ मिलेगा। डीएसएसबी में वैकेंसी आने की संभावनाएं फिर से हैं, वहां भी आपको लाभ मिलेगा। केवीएस एनवीएस की परीक्षा हो जाए, यूपी में अभी परीक्षा आने वाली है, उत्तर प्रदेश में भी कुछ लोग परीक्षाएं देंगे तो संगीत की वहां पर परीक्षा होगी, तो वहां पर भी आपको इस क्लास का लाभ मिलेगा, है ना। तो सभी लोग एकदम बढ़िया तरीके से तैयारी करेंगे और जोर से बोल दिए एक बार जय संगीत, और हम लोग बिल्कुल शुरू करेंगे। हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं समझ आएगा गुलशन, ऐसा हुआ ही नहीं है कि हमारी कक्षा हो और आपको कुछ समझ में ना आए। आप एक दो क्लासेस के बाद में बिल्कुल समझ जाएंगे। और रोजाना क्लास का समय यही रहेगा, शाम को तीन बजे से पाँच बजे तक हम लोग रोज मिलेंगे, पूरे दो घंटे हम प्रश्न करेंगे। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि लगभग चालीस से पचास प्रश्न हमारे रोज हो जाएं, है ना। आ, अब कट ऑफ बदलेगा अजय जी, उसके बारे में अभी बात नहीं करूंगी, करूंगी अभी फिलहाल हम STET के विषय में बात करेंगे, उस पर भी चर्चा कर लूंगी, ठीक है। अच्छा पहले जुड़े थे आप अतुल, बहुत बढ़िया, गुड आफ्टरनून जी, गुड आफ्टरनून। शुक्रिया पूजा, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए शुरू कर लेते हैं हम लोग क्लास को अब, और देरी ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं हमारी आज की क्लास में। तो चलिए एक एक करके प्रश्न की शुरुआत करेंगे। आज मैं, हाँ एक चीज़ और, मैंने कुछ चीज़ें बदलाव किए हैं, पुराने चीज़ों में कुछ नई चीज़ें ऐड ऑन की हैं। जैसे बहुत सारे बच्चे परेशान रहते थे कि मैम आप या दीदी आप क्या करिए कि रोज़ ना हमें टॉपिक वाइज प्रश्न कराइए, आप मिक्स प्रश्न कराती हैं तो हमारा टॉपिक तैयार नहीं हो पाता है। इसलिए मैंने इस बार से सोचा है कि आप लोगों को विषयवार प्रश्न कराऊंगी। जैसे कि अभी अगर मैं संगीतज्ञों से जुड़े प्रश्न कराऊंगी तो उनकी जीवनी से जुड़े हुए ही प्रश्न कराऊंगी, ठीक है। तो चलिए, कोई बात नहीं दिशु, चिंता ना करिए, उसके लिए मैं बता दूंगी कैसे करना है, ठीक है। चलिए, तो अब से आप लोगों के टॉपिक वाइज प्रश्न होंगे। मैं आपको संगीतज्ञों की जीवनी से जुड़े प्रश्न शुरू करा रही हूँ। शुरुआत में हम आ, ऐसे ही प्रश्न शुरू करेंगे, लगभग लगभग आठ दस दिन मैं आपको संगीतज्ञों से जुड़े हुए प्रश्न कराऊंगी। उसके बाद फिर रागों से जुड़े हुए प्रश्न आएंगे, उसके बाद फिर अन्य जो विषयक रहेंगे छोटे छोटे, जैसे श्रुति से जुड़े हुए प्रश्न लेकर के आऊंगी, आपके अलग अलग वाद्य यंत्रों से जुड़े हुए प्रश्न लेकर के आऊंगी, पाश्चात्य संगीत शैली से जुड़े हुए प्रश्न लेकर आऊंगी। तो एक एक करके एक एक करके हम लोग रोज जो करेंगे वो टॉपिक वाइज प्रश्न करेंगे, ठीक है। चलिए चलिए, बिल्कुल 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 बिल्कुल, अब शुरू कर लेते हैं क्लास को, देरी नहीं करते हैं। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। मुझे पता था आप लोग बहुत कीन होंगे कि क्लास कब शुरू हो रही है, तो देखिए क्लास शुरू हो गई है और हम लोग एक एक करके प्रश्नों का अभ्यास शुरू करेंगे। आप सभी लोगों को जिसको भी जो भी जानना है, बिल्कुल अंत में हम अब ये प्रश्न करेंगे। अब आज हमारी क्लास का पहला दिन था, इसलिए मैंने आपसे पांच मिनट शुरू के ले लिए हैं। कल से हम अपने पांच मिनट भी बर्बाद नहीं करेंगे, शुरुआत से प्रश्न करेंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से, और एंड में आपको जो पूछना है आखिर के दस मिनट आपको दूंगी, जिसमें अगर आपको इससे इतर कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए, कोई बात नहीं गुलशन जी, आपके बाद हमारी क्लास में बैठने के बाद आपको पता चल जाएगा कि संगीत की एबीसीडी क्या होती है और संगीत में शब्द कैसे बनते हैं, वाक्य कैसे बनते हैं, सारी चीजें पता चलेगी, ठीक है। प्रजापति गर्ल जी सारी चीजें बताऊंगी लेकिन अंत में, पहले यहाँ है ना। चलिए, तो संगीतज्ञों की जीवनी से जुड़े हुए प्रश्न है, संभावित प्रश्न। मैंने ओमकारनाथ ठाकुर जी को, अहोबल जी को और एक और जीवनी मैंने आ, कोशिश की है कि मैं आप लोगों की कवर अप करा पाऊँ। तीन जीवनी आज मैंने लगभग लगभग कवर कराने की कोशिश की है, ठीक है। तो एक एक करके हम सारी जीवनियां करेंगे और देखेंगे कि आपकी कितनी जीवनियां आज हो जाती हैं। कोशिश रहेगी कम से कम तीन जीवनियां आप लोगों की करा दूं, ठीक है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं पहली जीवनी के साथ। पहला प्रश्न आप सभी के सामने है। पहला प्रश्न क्या पूछ रहा है, आप सभी लोग उत्तर अपनी कॉपी में लिखते रहिएगा। मेरा निवेदन है आप लोगों से, उत्तर अपनी कॉपी में लिखते रहिएगा। इनके उत्तर मैं आप लोगों को नहीं दे पाऊंगी क्योंकि उत्तर यहाँ पर फीड नहीं हो पाएंगे, ठीक है। चलिए, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर का जन्म कब हुआ था? यहाँ पर समय पूछा जा रहा है जन्म का, तो बताइए किस समय पर उनका जन्म हुआ। सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे उत्तर बताएंगे क्या होगा। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या होगा। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर का जन्म कब हुआ? सभी लोग उत्तर देंगे जल्दी से। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी का जन्म कब हुआ? देखिए उत्तर गलत हो चलेगा लेकिन उत्तर जरूर होना चाहिए, तो मैं चाहूंगी कि कोई भी बच्चा उत्तर से चूके नहीं। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर का जन्म कब हुआ? देखिए उनका जन्म हुआ था सन अठारह सौ सत्तानवे में, 24 जून को। कॉपी में लिख लीजिए, 24 जून सन अठारह सौ सत्तानवे इनका जन्म हुआ, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर, ठीक है। सन अठारह सौ सत्तानवे चौबीस जून। तारीख भी लिख लीजिएगा कॉपी में और सन भी लिख लीजिएगा क्योंकि कई बार प्रश्न पूछ लिया गया है, ठीक है ना। जन्म से संबंधी कई बार केवल वर्ष पूछा गया है, कई बार केवल तारीख भी दी गई है, तारीख बदल दी गई है, सन वही रखा गया है, तो आपको याद होना चाहिए 24 जून सन अठारह सौ सत्तानवे। कॉपी में लिख लीजिए सभी लोग इसको। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दो क्या पूछ रहा है प्रश्न संख्या में? पंडित ओमकारनाथ ठाकुर के गुरु कौन थे? उनके गुरु का नाम बताना है जिनसे उन्होंने संगीत की शिक्षा ग्रहण की। कौन है वो? फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे। और मैं कोशिश करूंगी आप लोगों को, क्योंकि आगे आने वाले बीपीएससी ट्री में ट्री थ्री जो आएगा, हो सकता है उसमें आप लोगों को प्रैक्टिकल भी देना पड़े, तो प्रैक्टिकल के को मद्देनजर रखते हुए मैं आपकी कुछ मदद जरूर करूंगी। थोड़ी थोड़ी मदद हम लोग करते रहेंगे इस विषय में भी। सभी लोग अभी का उत्तर देंगे। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर के गुरु कौन थे? आपको पता है बीपीएससी का, चाहे टीजीटी का एग्जाम उठा लो चाहे पीजीटी का, प्रश्न जैसे जैसे बताए थे वैसे आए हैं। भरोसा रखिएगा, जो कराऊंगी आपके एग्जाम को मद्देनजर रखते हुए ही कराऊंगी, ठीक है। तो बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। कौन थे पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी के गुरु जिनसे उन्होंने संगीत की शिक्षा ग्रहण की?
बंबई जाकर उन्होंने संगीत की शिक्षा ग्रहण की थी। कौन थे उनके गुरु? बिल्कुल सही बात, उनके नाम से एक स्वरलिपि पद्धति भी है, पंडित पंडित विष्णु दिगंबर, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर। ठीक है, पलुस्कर जी की स्वरलिपि पद्धति भी है, तो उनका नाम ध्यान रखिएगा आप लोग। पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी ओमकार नाथ ठाकुर जी के गुरु थे। ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है। और यही पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर जी थे जिन्होंने सन 1901 में गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना की थी बंबई में। ठीक है, पलुस्कर जी ही थे जिन्होंने 1901 में पहली बार किसकी स्थापना की थी? गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना की थी। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग। पलुस्कर जी हो गए। थर्ड उत्तर दीजिए, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर किस घराने से संबंधित थे? किस घराने से उन्होंने शिक्षा ग्रहण की? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग तो नहीं है त्रिभुवन जी, लेकिन कोई बात नहीं, मैं मान लेती हूँ आपकी गुड मॉर्निंग भी हमारे लिए सर्वप्रिय है सभी लोगों की, जो आप कह दें। बताइए जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा। शुक्रिया निशा, बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी से बताइए पंडित ओमकार नाथ ठाकुर किस घराने से संबंधित थे? देखिए ओमकार नाथ ठाकुर जी ने शिक्षा ग्रहण की किससे? पलुस्कर जी से। और पलुस्कर जी ने किससे शिक्षा ग्रहण की? उनके गुरु थे ग्वालियर घराने के। तो सीधी सी बात है कि वो किस घराने से संबंधित माने जाएंगे? ग्वालियर घराने से। लिख लीजिए सभी लोग, किस घराने से थे ये? ग्वालियर घराना। सभी घरानों का जो कह लीजिए कि उत्पन्न होने का जो स्थान है, उत्पत्ति स्थल कह लीजिए या कह लीजिए कि यही वो घराना है जिससे सारे घरानों की नींव रखी गई है। तो सबसे प्राचीन घराना है, सबसे ज्यादा मजबूत घराना है, सबसे ज्यादा प्रसिद्ध घराना है, और यही वो घराना है जिसमें ध्रुपद गायकी सबसे ज्यादा बेहतर तरीके से की जाती है। तो यही वो घराना हो जाएगा ग्वालियर घराना। इसी से थे पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी। ठीक है, ग्वालियर घराना इसका सही उत्तर हो जाएगा। लिख लीजिए कॉपी में, प्रश्न संख्या तीन का उत्तर हो जाएगा ग्वालियर घराना। अगले प्रश्न का उत्तर सभी लोग देंगे। प्रश्न संख्या चार, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर के पिता का क्या नाम था? पिता का नाम लिख लीजिए सभी लोग कॉपी में। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर के पिता का नाम पूछा गया है पहले प्रश्न में। पीजीटी में एक बार एनवीएस में आया है, एक बार केवीएस में आया है, एक बार यूपी पीजीटी की परीक्षा में भी पूछा गया है। पिता का नाम पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी के, जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी के पिता का नाम क्या हो जाएगा? कॉपी में लिखिएगा सभी लोग इस नाम को। क्या हो जाएगा? पंडित गौरी शंकर ठाकुर। क्या हो जाएगा? पंडित गौरी शंकर ठाकुर। पंडित गौरी शंकर ठाकुर। कॉपी में लिख लीजिएगा सभी लोग, पंडित गौरी शंकर ठाकुर इनके पिताजी का नाम था। ठीक है ना, कॉपी में लिख लीजिए सभी लोग ये नाम, पंडित गौरी शंकर ठाकुर। पांचवें प्रश्न का उत्तर देंगे।
प्रश्न है, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर की माता का क्या नाम था? ना, माता का नाम भी डीएसएसबी की परीक्षा में पूछा गया है टीजीटी में, और यूपी टीजीटी की परीक्षा में भी पूछा गया है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। हाँ, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी की माता का क्या नाम था? सभी लोग इसे कॉपी में साथ साथ लिखते रहिएगा, ये प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी की माता जी का क्या नाम था? जल्दी से बताइए सभी लोग क्या होगा। देखिए इनकी माता का नाम था झवेरवा। क्या हो जाएगा? झवेरवा। इनकी माता जी का नाम क्या हो जाएगा? झवेरवा नाम था इनकी माता जी का, ठीक है। क्या नाम हो जाएगा इनकी माता का? झवेरवा। झवेरवा देवी इनकी माता का नाम था। लिख लीजिए कॉपी में इनका नाम। इनकी माता का नाम, ओमकार नाथ ठाकुर जी की माता का नाम झवेरवा था। कॉपी में लिख लीजिए सभी लोग। प्रश्न संख्या छह, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का जन्म कहाँ पर हुआ था, किस स्थान पर हुआ था? स्थान पूछा जा रहा है आपसे, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा सही उत्तर। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी की जन्मभूमि क्या है, कहाँ पर उनका जन्म हुआ? बताइए सभी लोग जल्दी से, उनका जन्म किस स्थान पर हुआ? जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए। बड़ौदा की एक रियासत थी, बड़ौदा रियासत, वहां पर उन एक ग्राम का नाम था जहाज। क्या था? ग्राम का नाम था जहाज। जहाज ग्राम बड़ौदा रियासत की, तो लिख लीजिए बड़ौदा रियासत के जहाज ग्राम में, बड़ौदा रियासत के जहाज ग्राम में उनके गांव का नाम था जहाज, ठीक है। गांव का नाम भी लिख लीजिए, जहाज ग्राम और बड़ौदा रियासत, ठीक है। बड़ौदा रियासत के जहाज ग्राम में उनका जन्म हुआ था, जन्म स्थान बता दिया है। प्रश्न अगला क्या कह रहा है, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी के भाई का क्या नाम था? बड़े भाई, क्योंकि यही वो बड़े भाई थे जिन्होंने पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को बंबई तक पहुंचाया संगीत की शिक्षा ग्रहण करने के लिए, है ना। तो उनका नाम बताइए क्या था, उनके बड़े भाई का नाम जो उन्हें संगीत की शिक्षा के लिए बंबई भेजने में सहायक सिद्ध हुए थे, क्या नाम था उनके बड़े भाई का नाम? जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए। अच्छा, कोशिश किया कीजिए कि उत्तर सभी लोग दें और कॉपी में साथ साथ लिखते भी रहें, है ना। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। हाँ, very good very good. Stay STET की ही नहीं अनिमेश, ये तैयारी आपको बहुत जगह काम आएगी, सिर्फ एस्टेट में ही काम नहीं आएगी, है ना। तो बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा, ओमकारनाथ ठाकुर जी के बड़े भाई का नाम क्या हो जाएगा? बालकृष्ण थे उनके बड़े भाई, पंडित बालकृष्ण। कौन थे? पंडित बालकृष्ण थे उनके बड़े भाई, ठीक है। क्या नाम हो जाएगा उनके बड़े भाई का नाम? पंडित बालकृष्ण। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी के बड़े भाई, जो उन्हें कहां तक लेके गए? बम्बई, बंबई तक लेके गए। बंबई तक ले जाने का श्रेय उन्हीं को जाता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर देंगे, प्रश्न संख्या आठ। क्या कह रही है प्रश्न संख्या आठ? पंडित ओमकारनाथ ठाकुर को गंधर्व महाविद्यालय का प्रिंसिपल किस वर्ष में बनाया गया?
और ये भी बताइएगा कि वो गंधर्व महाविद्यालय कहाँ पर था जिसका प्रिंसिपल बनाकर इनको पलुस्कर जी ने भेजा था। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। हाँ बिल्कुल पूजा, ईएमआरएस में भी बराबर रूप से काम देगा, ठीक है। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर को गंधर्व महाविद्यालय का प्रिंसिपल बनाकर कब भेजा गया और कहाँ भेजा गया ये भी बताइएगा, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। लाहौर में गंधर्व महाविद्यालय की एक ब्रांच थी जिसका प्रिंसिपल बनाकर इन्हें भेजा गया था, ठीक है ना। 1901 में तो स्थापना की गई थी हमारे गंधर्व महाविद्यालय की, लेकिन उसी गंधर्व महाविद्यालय का प्रिंसिपल बनाकर इनको लाहौर भेजा गया सन 1916 में। कब? सन 1916 में इन्हें लाहौर भेजा गया था गंधर्व महाविद्यालय का प्रिंसिपल बनाकर पलुस्कर जी के द्वारा। पलुस्कर जी कौन थे? पलुस्कर जी थे इनके गुरु, ठीक है, और गंधर्व महाविद्यालय के संस्थापक। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा सन 1916। सन 1916 में भी कहाँ? लाहौर में, ठीक है। सन 1916 में कहाँ पर? लाहौर में भेजा था। हालांकि बंबई जो था वो मुख्य गढ़ था, गंधर्व महाविद्यालय का जो मुख्य मुख्य गढ़ माना जाता है वो कहाँ माना जाता है? लाहौर में, ठीक है। तो सही उत्तर हो जाएगा सन 1916 लाहौर में। अगले प्रश्न का उत्तर, प्रश्न संख्या नौ, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का विवाह किस वर्ष में हुआ था? उनकी पत्नी का नाम कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है ना। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। प्रणाम विजय जी, प्रणाम, गुड इवनिंग ज्योति। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। उनका विवाह किस वर्ष में हुआ, नाम भी बताइएगा उनकी धर्म पत्नी का, जिनकी मृत्यु हो गई थी बीच में ही जब वो बाहर थे, देश से बाहर थे। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का विवाह किस वर्ष हुआ? सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा उत्तर। हाँ, लेकिन मैं देख रही हूँ कि आप लोग थोड़ा लाइक करने में कंजूसी कर रहे हैं, है ना। थोड़ा सा कंजूसी तो मतलब ऐसे कम की जा सकती है। मुझे मालूम है आप लोग बहुत कीन हैं, बहुत मग्न हैं प्रश्न करने में, लेकिन थोड़ा सा तो मतलब एक सेकंड का समय निकाल कर, क्योंकि आपका ये एक लाइक he है जो मुझे बताता है कि आप लोग मुझसे प्रेम करते हैं, आप लोगों को मुझे रोज़ देखना पसंद है, है ना। तो यही छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो मुझे प्रोत्साहन देती हैं। तो जैसे मैं आपको प्रोत्साहित कर रही हूँ तो मैं भी तो प्रोत्साहन की हकदार हूँ कि नहीं हूँ? बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर का विवाह किस वर्ष हुआ? जल्दी से बताइए सभी लोग। उनका विवाह हुआ था 1922 में, ठीक है। सूरत की रहने वाली थी इंदिरा देवी, ठीक है, सूरत की इंदिरा देवी थी जिनसे उनका विवाह हुआ, और ये हुआ 1922 में, सन 1922। कॉपी में लिख लीजिएगा, सन 1922 में इंदिरा देवी से, ठीक है। बिल्कुल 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 सही बात, पत्नी का नाम इंदिरा देवी था, ठीक है। चलिए अगला, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर को नेपाल के राजा से कितनी धनराशि प्राप्त हुई? ये तो पूछा गया प्रश्न है एस्टेट में, पिछली बार एस्टेट में प्रश्न पूछा गया था कि पंडित ओमकार नाथ ठाकुर को नेपाल के राजा से कितनी धनराशि प्राप्त हुई थी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा।
फटाफट से उत्तर दीजिए। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर को नेपाल के राजा से कितनी धनराशि प्राप्त हुई थी? पहली बार वो नेपाल गए थे, छह दिन वहां रुके। छह दिन वहां रुकने के बाद उन्होंने नेपाल के राजा के समक्ष अपनी आ, कला की प्रस्तुति की और उसके बाद नेपाल के राजा ने खुश होकर उन्हें कुछ धनराशि दी थी और सम्मान भी दिया था। तो बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या होगा, जल्दी से बताइए सभी लोग। भैया जहां संगीत पढ़ेंगे जूली, मैं ही पढ़ाऊंगी, बेफिक्र रहिए। बिल्कुल सही बात। पांच हजार रुपए की राशि, कितनी? पांच हजार रुपए की धनराशि उन्हें दी गई थी और सम्मान दिया गया था। छह दिन तक वो वहां रुके थे, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर, प्रश्न संख्या ग्यारह क्या कह रहा है? पंडित ओमकारनाथ ठाकुर ने कुल कितनी बार, कुल कितनी बार नेपाल की यात्रा की है? जल्दी से बताइए। पहली बार में उन्हें पांच हजार रुपए की धनराशि मिली और छह दिन उन्होंने स्टे किया उस जगह पर, छह दिन वो रुके। उसके बाद फिर से वो वहीं पर गए दोबारा, तो कितनी बार गए कुल? पहली बार तो गए, उसके बाद कितनी बार गए, कुल जमा कितनी बार गए, बताइए जल्दी से क्या होगा। सभी लोग उत्तर दीजिए। मनीषा जी, आ, पेपर टू हिंदी के लिए अभी मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ, अभी तो मेरी क्लासेस नहीं शुरू होंगी उसके लिए, ठीक है ना। पेपर टू के लिए हिंदी मैं नहीं पढ़ा रही हूँ, फिलहाल तो नहीं पढ़ा रही हूँ। बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। गुड इवनिंग सोनाली। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी ने कितनी बार यात्रा की? बिल्कुल सही बात, पहली बार तो की, उसके बाद तीन बार और की, चार बार कुल यात्रा की उन्होंने नेपाल की। ये प्रश्न भी पूछा गया है, तो आप लोगों को ये छोटे छोटे प्रश्न, देखिए प्रश्न कभी भी बहुत बड़े नहीं आएंगे, बहुत कठिन नहीं आएंगे, बस पूछे ऐसे जाएंगे कि अचानक आपको लगेगा ही नहीं कि इतना आसान प्रश्न पूछ सकता था। आप आसान की तैयारी छोड़ देते हैं, है ना। तो चार बार उन्होंने नेपाल की यात्रा की। लिख लीजिए कॉपी में प्रश्न संख्या बारह, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को भारत सरकार के द्वारा अफगानिस्तान कब भेजा गया था? अफगानिस्तान उन्हें संधि के लिए भेजा गया था। ऐसे समझिए कि हमारे यहाँ पर सौहार्दपूर्ण तरीके से आपस में देशों को जोड़ने के लिए आ, एक जगह से दूसरी जगह लोगों को भेजा जाता है, कलाकारों को भेजा जाता है। सांस्कृतिक मंडल के नेतृत्व के लिए उन्हें भेजा गया था, अफगानिस्तान भेजा गया था हमारे यहाँ से। तो कब भेजा गया था? Good evening Nirala ji, good evening. फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को भारत सरकार द्वारा अफगानिस्तान कब भेजा गया? जल्दी से उत्तर दीजिए। कौन सा सन था जब उन्हें वहां भेजा गया? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। ये बात है सन उन्नीस सौ बावन की। कब की बात है? सन उन्नीस सौ बावन की, ठीक है। भारतीय सांस्कृतिक मंडल के नेतृत्व के लिए भेजा गया था। भारतीय सांस्कृतिक मंडल के नेतृत्व हेतु।
कब भेजा गया? सन उन्नीस सौ बावन में, हमारे देश की आज़ादी के लगभग दो साल बाद। गुड आफ्टरनून उपासना, ठीक है? कॉपी में लिखते रहिएगा साथ साथ नहीं भी लिख पाए तो कम से कम कोशिश करिएगा कि आप लोग ध्यान से देख लें, ठीक है? भारतीय सांस्कृतिक मंडल के नेतृत्व के लिए उन्नीस सौ बावन में उन्हें भेजा गया था अफगानिस्तान। अगले प्रश्न का उत्तर, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर ने किस वर्ष विश्व शांति परिषद में भारत का प्रतिनिधित्व किया? दो बार प्रतिनिधित्व किया था। विश्व शांति परिषद का दो बार प्रतिनिधित्व किया पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी ने, दो अलग अलग जगह पर। दोनों का वर्ष भी बताइए, दोनों की जगह भी बताइए। क्लास चल रहा है विकास जी तीन बजे से, रोज तीन बजे से पांच बजे तक आपकी क्लास होगी, सोमवार से शुक्रवार, शनिवार या रविवार में से एक दिन आप लोगों की मैराथन लूंगी, ठीक है? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। वो इसलिए शैलेंद्र क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, इसलिए कोई वैल्यू नहीं है, छोड़ दीजिए। जितने प्रश्न के उत्तर आप करके आए हैं भरोसा रखिए उस पर, आपकी मेरिट बहुत ज्यादा नहीं जाएगी, ठीक है? बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर ने किस वर्ष विश्व शांति परिषद में भारत का प्रतिनिधित्व किया? सभी लोग उत्तर दीजिए जल्दी से, क्या होगा, क्या हो जाएगा? देखिए उन्नीस सौ तिरपन और उन्नीस सौ चौवन दो, दो वर्ष थे। उन्नीस सौ तिरपन में भी किया और उन्नीस सौ चौवन में भी किया। उन्नीस सौ तिरपन में किया था बुडापेस्ट, ठीक है, बुडापेस्ट में विश्व शांति परिषद हुई थी, और उन्नीस सौ चौवन में किया जर्मनी में, ठीक है। दो बार उन्होंने विश्व शांति परिषद का नेतृत्व किया था, बुडापेस्ट और जर्मनी, उन्नीस सौ तिरपन और चौवन। याद रखना है, वर्ष भी याद रखना है, वर्ष के साथ साथ जगह भी याद रखनी है, ठीक है। उन्नीस सौ तिरपन और उन्नीस सौ चौवन। अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग। प्रश्न संख्या चौदह क्या कह रहा है? पंडित ओमकारनाथ ठाकुर ने संगीतांजलि पुस्तक का प्रथम भाग किस वर्ष प्रकाशित किया था? संगीतांजलि पुस्तक जो लिखी गई है वो पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी के द्वारा लिखी गई है। आपको ये बताना है कि पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी ने जो पहला भाग, इसका सात भाग कुल प्रकाशित किए गए हैं, ठीक है, ये सात भाग जो प्रकाशित किए गए इसमें पहला भाग, सबसे पहला भाग कौन से सन में प्रकाशित किया गया था? शुक्रिया, शुक्रिया खुशी, धन्यवाद बहुत बहुत। बस आप लोग अच्छे से तैयारी करिए, मैं आपके साथ बिल्कुल बनी रहूंगी और ये आपको बीपीएससी में भी लाभ पहुंचाएगा, है ना। बीपीएससी ट्री की जो परीक्षा आपकी होगी वहां भी आपको बराबर रूप से लाभ पहुंचाएगा, ठीक है। संगीतांजलि पुस्तक के रचयिता भी कौन है? पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी है। तो ये बात भी आपसे पूछी गई है, इस लिहाजन आपको ये नाम भी याद रखना है, किताब का नाम भी याद रखना है। बताइए पहला भाग कब प्रकाशित किया उन्होंने? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? पहला भाग उन्होंने सन 1938 में प्रकाशित किया था। कब प्रकाशित किया? सन उन्नीस सौ अड़तीस में संगीतांजलि का पहला भाग उन्होंने प्रकाशित किया था। कॉपी में सभी लोग सन भी लिख लीजिएगा ताकि याद रहे आपको, ठीक है। सन उन्नीस सौ अड़तीस में संगीतांजलि पुस्तक को उन्होंने पहले भाग के रूप में प्रकाशित किया, बाद में फिर छह भाग और छपे। कुल कितने भाग संगीतांजलि पुस्तक के प्रकाशित हो चुके हैं अब तक?
अगला प्रश्न मैंने वही पूछ लिया है और कोशिश रहेगी कि इसका उत्तर आप लोगों का सही हो, क्योंकि अभी अभी मैंने इसका उत्तर बताया आप लोगों को। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। कोई बात नहीं ज्योतिष, इस बार हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। बताइए सभी लोग जल्दी से क्या हो जाएगा। संगीतांजलि पुस्तक के कुल कितने भाग प्रकाशित अब तक हो चुके हैं? पहला भाग तो 1938 में प्रकाशित किया गया, उसके बाद कितने भाग और प्रकाशित हुए? हाँ बिल्कुल सही बात, सात भाग प्रकाशित हुए हैं अब तक। कितने? सात भागों का प्रकाशन अब तक हो चुका है। संगीतांजलि पुस्तक के अब तक कितने भाग प्रकाशित हो चुके हैं? सात भाग, ठीक है। अगले प्रश्न का उत्तर सभी लोग देंगे। प्रश्न संख्या सोलह कह रहा है प्रणव भारती पुस्तक का लेखन किसके द्वारा किया गया था? प्रणव भारती, ये भी एक पुस्तक है, बताइए क्या हो जाएगा। नहीं गुंजा, आदत पड़ गई ना आप लोगों को पढ़ने की। जब हमें पढ़ने की लत लग जाती है ना एक बार, तो फिर आपका मन बार बार पढ़ने का करेगा, और एक बार पढ़ने की लत लगी तो समझिए फिर आपका जीवन एकदम सही ट्रैक पर चल रहा है। और मेरा काम ही है, एक शिक्षक का काम ही होता है हर छात्र को ये सिखाना कि हमें पढ़ना जीवन में कितना ज़रूरी है, है कि नहीं? देखिए लिखे पढ़े ना बनिएगा, पढ़े लिखे बनिएगा। पढ़े लिखे बनेंगे तो जीवन में बहुत कुछ हासिल कर लेंगे, लिखे पढ़े बनेंगे तो हो सकता है केवल नौकरी हासिल हो भी जाए, लेकिन बाकी जीवन में कोई सुख नहीं मिल पाएगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि पढ़े लिखे बनिए, है ना। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही बात, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी की कृति है, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी की कृति है, क्या इन्हीं के द्वारा रचित है आपकी प्रणव भारती पुस्तक, ठीक है ना। पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी ने ही लिखी है प्रणव भारती आपकी। अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग, क्या हो जाएगा। प्रश्न संख्या सत्रह, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी को संगीत मार्तंड की उपाधि किस वर्ष प्रदान की गई? साल बताना है कौन सा है, साथ में यह भी बताना कि किसने उपाधि दी थी इन्हें। संगीत मार्तंड की उपाधि बताइए जल्दी से उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा। संगीत मार्तंड की उपाधि कब मिली और किसने दी, जल्दी से बताइए सभी लोग। सभी लोग उत्तर दीजिए क्या होगा। डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है शैलेंद्र, निश्चिंत रहिए, जो होगा अच्छा ही होगा, ठीक है। बताइए जल्दी से उत्तर क्या हो जाएगा। संगीत मार्तंड की उपाधि ओमकारनाथ ठाकुर जी को कब दी गई? देखिए 1930 में राजकीय संस्कृति महाविद्यालय था कोलकाता का, क्या था नाम लिखिए, राजकीय संस्कृति महाविद्यालय। कहाँ का था ये? कोलकाता का था।
ठीक है, इस विद्यालय ने, महाविद्यालय ने इनको ये उपाधि प्रदान की थी, संगीत मार्तंड की उपाधि। ठीक है, राष्ट्रीय राजकीय संस्कृति महाविद्यालय कोलकाता, 1903 में ये, 30 में ये उपाधि दी गई थी। कब? 1930 में इन्हें ये उपाधि दी गई, संगीत मार्तंड की उपाधि, और दी गई राजकीय संस्कृति महाविद्यालय कोलकाता के द्वारा। ठीक है, अगले प्रश्न का उत्तर, इसको कॉपी में लिख लीजिएगा सभी लोग। अगले प्रश्न का उत्तर देखिए, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को संगीत सम्राट की उपाधि किसके द्वारा दी गई? किसने संगीत, इनको दो उपाधियां मिली थी, संगीत सम्राट और संगीत मार्तंड। संगीत मार्तंड की उपाधि तो राजकीय संस्कृति महाविद्यालय कोलकाता द्वारा दी गई, संगीत सम्राट की उपाधि किसने इन्हें दी और कब दी, ये भी बताना है। बताइए जल्दी से उत्तर क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। चिंता न करिए श्रेया, सब अच्छा होगा, बेफिक्र रहिए, ठीक है, परेशान न होइए कोई भी, जो होगा अच्छा होगा। आपने अपनी तरफ से बेहतर दिया है, अब निश्चिंत होकर बैठ जाइए, जो होगा वो उसे होने से हम लोग नहीं रोक सकते, है कि नहीं? लेकिन आगे के लिए ज़रूर सोच सकते हैं। मैं तो हर बच्चे को ये कहूँगी, हर स्टूडेंट को ये कहूँगी कि आपके पास मौके कम है, बीपीएससी केवल तीन मौके दे रही है, इन तीन मौकों को भुनाना, कैसे भुनाना ये आप लोगों के ऊपर है। इसको बेहतर तरीके से भुना लेंगे तो नौकरी मिल जाएगी, नहीं तो नहीं फिर, है ना। हम लोगों को पूरी ये मेहनत करनी है कि हमें नौकरी इसी बार मिल जाए, और एक प्रतिशत भी अगर ऐसा हो कि इस बार नौकरी ना मिल पाई तो अगली बार तो सौ प्रतिशत पक्का होना चाहिए, है कि नहीं? तो जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। संगीत सम्राट की उपाधि उन्हें किसके द्वारा दी गई? विशुद्ध संस्कृत महाविद्यालय था, 1933 की बात है, सन 1933 में विशुद्ध संस्कृत महाविद्यालय, विशुद्ध संस्कृत महाविद्यालय काशी, काशी, विशुद्ध संस्कृत महाविद्यालय काशी ने उन्हें ये उपाधि प्रदान की। ठीक है, ये काशी के द्वारा उपाधि दी गई थी इन्हें। जी बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या होगा उत्तर, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही बात, सही बात। अगले प्रश्न का उत्तर, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को सन 1955 में गणतंत्र दिवस के अवसर पर किस सम्मान से सम्मानित किया गया था? राष्ट्रपति जी ने उन्हें यह सम्मान दिया था। अब ये बताइए कि सम्मान का नाम क्या था, बताइए जल्दी से। भवानी जी, मैं कट ऑफ के बारे में पहले चर्चा कर चुकी हूँ, आप लोग परेशान मत होइए, लगभग उतनी ही कट ऑफ रहेगी, क्योंकि लैंग्वेज पेपर में जो लोग नहीं भी क्वालिफाई कर पाए उनके मार्क्स बाकी भी कुछ उतने खास होंगे नहीं, लगभग उसी के आसपास मार्क्स होंगे। ठीक है, हाँ बिल्कुल तीन बार मनीषा, एकदम ठीक सोचा।
जल्दी से बताइए। हाँ, विश्व संस्कृति महाविद्यालय, बिल्कुल सही बात। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। विशुद्ध है वैसे वो, विश्व नहीं है। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को सन 1955 में गणतंत्र दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति द्वारा, किसके द्वारा? राष्ट्रपति द्वारा पद्मश्री सम्मान दिया गया था। क्या दिया गया था? पद्मश्री सम्मान। बहुत सारे लोग पद्म भूषण या विभूषण लगा देते हैं, नहीं, पद्मश्री सम्मान से उन्हें विभाजित विभूषित किया गया था और वो सम्मान उन्हें राष्ट्रपति जी के द्वारा दिया गया था। ठीक है, पद्मश्री किसके द्वारा दिया गया? राष्ट्रपति जी के द्वारा। तो ये भी याद रखना किसने दिया, ये भी याद रखना कौन सा सम्मान दिया, ये भी याद रखना किस वर्ष में दिया, 1955 में दिया। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न का उत्तर सभी लोग देंगे। प्रश्न संख्या 20 कह रहा है पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को श्री कला संगीत भारती के नाम से स्थापित एक संगीत महाविद्यालय था, उस महाविद्यालय का अध्यक्ष पद दिया गया। क्या दिया गया? अध्यक्ष पद दिया गया था। किस वर्ष में दिया गया था? श्री कला संगीत भारती, ये जो आप संगीत का महाविद्यालय देख रहे हैं बीएचयू, यानी कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के भीतर एक संगीत कला, कला संगीत की स्थापना की गई थी, कला संगीत महाविद्यालय की। ये जो श्री कला संगीत महाविद्यालय है ये कहाँ पर था? ये था आपका बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय। ठीक है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के भीतर एक स्थापना की गई थी कला और संगीत के महाविद्यालय की, जिसका नाम रखा श्री कला संगीत भारती। ठीक है, उसका अध्यक्ष बनाया गया इन्हें। किस वर्ष में बनाया गया वो बताना है आप लोगों को, जल्दी से बताइए। लर्न विद मी जी, 73 हैं, आप निश्चिंत रहिए, रिजल्ट आएगा तो बिल्कुल पता चल जाएगा। ठीक है, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, कौन से सन में उन्हें अध्यक्ष बनाया गया था इस महाविद्यालय का? सभी लोग उत्तर देंगे फटाफट से, क्या होगा जल्दी से बताइए। और ध्यान रखिएगा, आज अगर आप ये रोज दो घंटे का समय यहाँ पर दे रहे हैं तो जिस दिन आप लोगों की परीक्षा होगी उस दिन आपको समझ में आएगा कि ये दो घंटे आपके लिए कितने लाभकारी प्राप्त हो गए हैं, है ना। और यही नहीं कि सिर्फ STET में काम आएंगे, आगे बीपीएससी ट्री थ्री में भी उतने ही काम देंगे ये। ठीक है, बताइए सभी लोग, श्री कला संगीत भारती के नाम से स्थापित जो संगीत महाविद्यालय था, ये बीएचयू के अंदर इस महाविद्यालय की स्थापना की गई थी और इसका अध्यक्ष बनाया गया था पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को। कब बनाया गया था ये बताना है, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। सन 1950 में, बिल्कुल सही बात, सन 1950 में। ठीक है, सन 1950 में वहां का अध्यक्ष बनाया गया था किसको? पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी को। अगले प्रश्न का उत्तर लिखेंगे सभी लोग। ठुमरी के ढंग पर भजन गाने की जो शैली है उसे किसने विकसित किया? ठुमरी के ढंग पर, क्योंकि ठुमरी चंचल प्रवृत्ति की होती है, उसी प्रवृत्ति पर भजन गाने की जो शैली थी उसे किस व्यक्ति ने विकसित किया? बताइए जल्दी से क्या होगा उत्तर। ठुमरी के ढंग पर भजन गाने की जो शैली है उसे किसने विकसित किया? सभी लोग उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा।
कोई बात नहीं अमित, इस बार आपके पास अच्छा मौका है, आप क्वालिफाई करिए, क्वालिफाई करने के बाद एग्जाम दीजिए इस बार बीपीएससी ट्री थ्री का। कोशिश रहनी चाहिए कि इस बार आप लोगों को सिलेक्शन मिल जाए, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। ठुमरी के ढंग पर ही भजन गाने की जो शैली है उसे किसने विकसित किया? बिल्कुल सही बात, उसे विकसित किया पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी ने। किसने? पंडित ओमकार नाथ ठाकुर जी ने। ये ठुमरी के बेस पर भजन गाया करते थे, चंचल प्रवृत्ति की वजह से, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर देंगे, क्या होगा अगला प्रश्न? प्रश्न संख्या 22 कह रहा है ओमकारनाथ ठाकुर जी के द्वारा गाए गए कौन कौन से, मतलब उनके रिकॉर्डेड और गाए गए कौन कौन से भजन हैं जो ठुमरी के बेस पर आधारित हैं और फिर उसके बाद में वो रिकॉर्डेड भी हुए, कौन से ऐसे भजन हैं? बहुत प्रसिद्ध भजन है जो आज भी लोग सुनते हैं, आज भी उन्हें सुना जाता है। क्या हो जाएगा सही उत्तर? लाइव का टाइम शशि जी, शशि रंजन जी, रोज तीन से पांच आप लोगों को मैं इसी समय पर Bihar Adda247 हमारे YouTube चैनल पर मिलूंगी, ठीक है। रोज पढ़ाई होगी तीन से पांच। बताइए जल्दी से क्या होगा। ओमकारनाथ ठाकुर जी के द्वारा गाए गए वो भजन जो ठुमरी पर आधारित थे, सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, क्या होगा? कौन से ऐसे भजन हैं जो उन्होंने ठुमरी के आधार पर गाए, ठुमरी की तरह चंचल प्रवृत्ति के थे? क्या हो जाएगा? आपने एक भजन सुना होगा, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, सुना है? किस किसने सुना है? बिल्कुल सही बात, एकदम ठीक सोनी। मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, भोर भई गई अन के पाछे, मधुबन मोहे पठायो, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो। क्या हो जाएगा? पहला भजन लिखिए, मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, पहला भजन, ठीक है। एक और भजन है, हाँ बिल्कुल सही बात। आ, आ, आयुष जी, मैं क्लास के बारे में बिल्कुल एंड में बताऊंगी, तब तक आप प्रश्न करिए अच्छे से। जिसको भी क्लास के बारे में जानना है वो कृपया एंड तक प्रतीक्षा करें, पहले हम प्रश्न करेंगे उसके बाद बात करेंगे, पहले ये जरूरी है, ठीक है ना। अभी एक घंटा इंतजार करिए, पहले हम ये काम करेंगे जो जरूरी है। मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो हो गया। जोगी मत जा एक उनका भजन है बहुत प्रसिद्ध, जोगी मत जा, ठीक है। एक और भजन है इनका, वो है रे दिन कैसे कटी हैं, रे दिन कैसे कटी हैं, ये तीन भजन इनके बहुत प्रसिद्ध हैं, तो तीनों भजन लिख लीजिए, ठीक है ना, तीनों भजन लिख लीजिए। जोगी मत जा, रे दिन कैसे कटी हैं और मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, ये तीन भजन है इनके बहुत प्रचलित। तीनों लिख लीजिए कॉपी में, या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो इसे कॉपी में लिख लीजिए, ठीक है। मैं साइड हट रही हूँ, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप लोग, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग। प्रश्न संख्या तेईस, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी की मृत्यु किस वर्ष हुई? किस वर्ष पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी की मृत्यु हुई? मृत्यु का वर्ष बताना है, बताइए जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा। अच्छा, प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश सभी लोग किया कीजिए, ये बहुत जरूरी चीज हो जाती है कि आप लोग प्रश्न का उत्तर दें, भले ही गलत हो लेकिन कोशिश किया कीजिए, है ना। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, उसके लिए पहले कोशिश हम लोगों को करनी पड़ेगी, तभी तो हार नहीं होगी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी की मृत्यु किस वर्ष हुई? फटाफट से बताइए सभी लोग। हेलो स्वीटी, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर, जल्दी से बताइए उत्तर क्या होगा। सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, क्या हो जाएगा? 28 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ, बहुत बढ़िया। और कोई? उन्नीस सौ सड़सठ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एकदम ठीक है। 28 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ, इनकी मृत्यु का वर्ष क्या हो जाएगा? 28 दिसंबर उन्नीस सौ सड़सठ, एकदम ठीक। जिसको नहीं मालूम है वो कॉपी में जरूर लिख लें, जो भी भाई बहन हमारे यहाँ ऐसे हैं जिनको नहीं मालूम है वो कॉपी में लिख लें इसको, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर, प्रश्न संख्या 24, स्वर्गीय संगीतज्ञ अब्दुल करीम खां के प्रसिद्ध शिष्य कौन कौन से हैं? बहुत सारे शिष्य हैं, इनके नाम पूछे गए हैं इसी बार बीपीएससी की परीक्षा में, टीजीटी में भी, पीजीटी में भी, ठीक है। बताइए जल्दी से अब्दुल करीम खां के शिष्यों के नाम बताइए जल्दी से। प्रश्न को घुमाकर पूछा जा सकता है लेकिन उत्तर वही होगा, ठीक है ना। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। स्वर्गीय संगीतज्ञ अब्दुल करीम खां, श्री अब्दुल करीम खां के शिष्य, बहुत सारे अच्छे अच्छे शिष्य रहे हैं उनके, जो बाद में बहुत बेहतरीन गुरु भी रहे बहुत सारे लोगों के। तो बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दी-, उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? सभी लोग उत्तर देंगे। स्वर्गीय संगीतज्ञ अब्दुल करीम खां के शिष्य कौन हो जाएंगे, जल्दी से बताइए। देखिए हीराबाई बड़ोदेकर, कॉपी में लिखते रहिए, हीराबाई बड़ोदेकर इन्हीं के शिष्य हैं। एक और शिष्य का ला-, नाम लिखिए इनकी, सरस्वती राणे। क्या हो जाएगा? सरस्वती राणे। ये सारे नाम आप अपनी कॉपी में लिखेंगे सभी लोग, ठीक है ना। सरस्वती राणे। और लिखिए रोशन आरा बेगम, कौन हो जाएंगी?
रोशन आरा बेगम बहुत प्रसिद्ध गायिका रही हैं, पहले यहीं थी, फिर बाद में कहाँ चली गई, बाद में पाकिस्तान गई। रोशन आरा बेगम, ठीक है। इसके अलावा हो जाएंगे आपके सुरेश बाबू माने। क्या हो जाएंगे? सुरेश बाबू माने। बहरे बुआ कौन हो जाएंगे? बहरे बुआ। और इसके अलावा कुंद गोलकर जी, जिन्हें सवाई गंधर्व कहते हैं, वो भी, ठीक है ना। तो लिखिए, इसके अलावा एक नाम और लिख लीजिए सभी लोग, पंडित राम भाऊ कुंद गोलकर। क्या हो जाएगा? कहाँ लिखूं इस नाम को, यहां लिख दूं? कितने नाम हो गए? छह हो गए। पंडित राम भाऊ कुंद गोलकर, पंडित राम भाऊ कुंद गोलकर, जिनको कहा जाता है सवाई गंधर्व। क्या कहा जाता है? सवाई गंधर्व, ठीक है, सवाई गंधर्व के नाम से जाना जाता है, ठीक है। सभी लोग इसके, इसको कॉपी में लिख लीजिए, ठीक है ना। सभी लोग ये छह के छह नाम अपनी कॉपी में लिख लीजिए। हीराबाई बड़ोदेकर, सुरेश बाबू माने, बहरे बुआ, सरस्वती राने, रोशनारा बेगम, पंडित राम भाऊ कुंद गोलकर, जिन्हें आप सवाई गंधर्व के नाम से जानते हैं। सभी लोग इसको कॉपी में लिख लीजिए, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब्दुल करीम खां कहाँ के रहने वाले थे? उनका जन्म स्थल क्या था जहाँ के वो रहने वाले थे? अब्दुल करीम खां, बताइए जल्दी से सभी लोग। सभी लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर जरूर दिया कीजिए। उत्तर गलत हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा जरूरी बात है कि आप लोग उत्तर दें। मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप लोग उत्तर देंगे तो। बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? अब्दुल करीम खां कहाँ के रहने वाले थे? फटाफट से उत्तर दीजिए। म्यूजिक इज लाइफ जी, आप ऑलरेडी मेरे साथ जुड़े हुए हैं यहाँ पर तो ठीक है। इसके अलावा कैसे जुड़ सकते हैं वो अंत में बताऊंगी, अभी नहीं, ठीक है। अभी हम लोग प्रश्न करेंगे। जल्दी से बताइए सभी लोग, अब्दुल करीम खां कहाँ के रहने वाले थे? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर। बिल्कुल सही बात, सहारनपुर जिला पड़ता है, सहारनपुर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, सहारनपुर के किराना गांव से। किराना गांव, आज के समय पर इसे किराना को क्या कहा जाता है? कैराना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कैराना कहा जाता है आज के समय में। पहले किराना था, यही जगह पहले किराना थी, ठीक है। आजकल ये कैराना नाम से जाना जाता है। कांदला, कैराना, मुजफ्फरनगर के पास में पड़ता है, सहारनपुर मुजफ्फरनगर के पास में जगह पड़ती है किराना, ठीक है। नाम लिख लीजिए, सहारनपुर के पास में एक जगह थी किराना, जहां के अब्दुल करीम खां जी थे, रहने वाले थे, ठीक है। किराना घराने से थे अब्दुल करीम खां। लिख लीजिए, प्रश्न संख्या 25 हो जाएगी। अगले प्रश्न पर आते हैं।
प्रश्न संख्या 26 बताइए, अब्दुल करीम खां के पिता का क्या नाम था? स्वर्गीय अब्दुल करीम खां के पिता का क्या नाम था? इनके पिता और इनके चाचा दोनों बहुत बड़े संगीतज्ञ थे, जो इनके गुरु भी थे, ठीक है। तो बताइए इनके पिता का क्या नाम था? फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे। क्या नाम था अब्दुल करीम खां के पिता का? जल्दी से बताइए, स्वर्गीय अब्दुल करीम खां के पिता का क्या नाम था? सभी लोग उत्तर देंगे, क्या हो जाएगा? जल्दी से बताइए सभी लोग, क्या होगा? स्वर्गीय अब्दुल करीम खां के पिता का नाम, जल्दी से उत्तर दीजिए, जल्दी से बताइए क्या होगा? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? काले खां, बिल्कुल सही बात, स्वर्गीय काले खां, उस्ताद काले खां इनके पिता थे। कौन थे? उस्ताद काले खां, ठीक है, उस्ताद काले खां इनके पिता थे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर देंगे। अब्दुल करीम खां के चाचा का नाम पूछा है, चाचा का क्या नाम था? चाचा कौन थे इनके? इनके चाचा भी इनके गुरु रहे हैं, तो बताइए जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा? इनके चाचा का नाम क्या हो जाएगा? फटाफट से बताइए सभी लोग, इनके चाचा का नाम क्या हो जाएगा? जल्दी से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा? जल्दी से बताइए सभी लोग क्या होगा? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या होगा? क्या हो जाएगा इनके चाचा का नाम? इनायत खां, बैरम खां, वहीद खां, भैया इनमें से कोई नहीं था। अब्दुल खां इनके पिता का नाम था, चाचा का, सॉरी, क्या था इनके चाचा का नाम? अब्दुल खां, ठीक है ना, वहीद खां, ना रहीम खां, ना कुछ और, ठीक है। प्रणाम धर्मेश जी, प्रणाम। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा अगले प्रश्न का उत्तर। लिख लीजिए, इनके चाचा का नाम था अब्दुल खां। क्या हो जाएगा इनके चाचा का नाम? अब्दुल खां, ठीक है। अगले प्रश्न का उत्तर, प्रश्न संख्या 28 कह रहा है अब्दुल करीम खां कहाँ के राजा के दरबारी गायक थे? ये दरबार में गाया करते थे, एक विशेष जगह थी जिसके जहां के राजा के दरबार में गाते थे, तो वो कौन सी जगह थी जिनके राजा के दरबार में गाया करते थे? बताइए जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा? फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा। प्रश्न संख्या 28, कहाँ के नरेश के दरबार में ये गायक थे? सभी लोग उत्तर दीजिए। काले खां और अब्दुल खां दोनों भाई थे और काले खां जी के बेटे थे अब्दुल करीम खां। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। अब्दुल करीम खां कहाँ के राजा के दरबार में दरबारी गायक थे? फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे, क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए।
फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा? बड़ौदा के नरेश थे जिनके यहाँ पर ये गायक थे। कहाँ पर? बड़ौदा के नरेश, जिनके यहाँ पर ये दरबारी गायक थे, बड़ौदा के नरेश थे वो, ठीक है। बड़ौदा के नरेश के यहाँ पर अब्दुल करीम खां गायक थे, ठीक है, दरबारी गायक। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर। अब्दुल करीम खां ने आर्य संगीत विद्यालय की स्थापना किस वर्ष में की, कब की और कहाँ पर की, ये भी बताइएगा। अब्दुल करीम खां जी ने बाद में इस विद्यालय को खैर बंद कर दिया था, कहाँ पर की ये भी बताना। बाद में पूना लेके गए, पूना पूना जाने के बाद भी ये विद्यालय बंद हो गया वहां पर किसी कारणवश तीन साल बाद। तो उस विद्यालय का नाम था आर्य संगीत विद्यालय, ठीक है। ये विद्यालय इन्होंने कहाँ पर पहले स्थापित किया, कौन से वर्ष में किया, ये बताना है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या होगा जल्दी से बताइए। पूना में कहाँ पर किया ये? पूना में स्थापित किया था सन 1913 में। सन 1913 में पूना में इसकी स्थापना की थी। तीन वर्ष पश्चात ही ये विद्यालय इन्होंने बाद में बंद कर दिया, ठीक है। तो पूना में स्थापना की थी आर्य संगीत विद्यालय की सन 1913 में की थी। कॉपी में लिख लीजिएगा सभी लोग, सन भी लिख लीजिए कॉपी में और साथ ही साथ जगह भी लिख लीजिए, क्योंकि कई बार ये पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। ये छिपे हुए प्रश्न होते हैं जो कहीं कहीं दिखते हैं आप लोगों को, अचानक से दिखाई देंगे, एकदम से उभर के, और ये प्रश्न कठिन नहीं है, बस ऐसे हैं जिस पर नजर नहीं जाती, ठीक है। तो 1913 में पूना में आर्य संगीत विद्यालय की स्थापना अब्दुल करीम खान जी के द्वारा हुई थी। अगले प्रश्न का उत्तर देंगे, प्रश्न संख्या तीस। अब्दुल करीम खां जी की मृत्यु किस वर्ष हुई? अब्दुल करीम खां जी की मृत्यु किस वर्ष में हुई? बताइए जल्दी से सभी लोग, क्या हो जाएगा उत्तर। उनकी मृत्यु का वर्ष बताना है आप लोगों को, फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा। अब्दुल करीम खां जी की मृत्यु किस वर्ष में हुई, जल्दी से बताइए, जल्दी से उत्तर दीजिए सभी लोग, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। अब्दुल करीम खां जी की मृत्यु किस वर्ष में हुई? इतने अच्छे अच्छे इन्होंने गायक दिए, इतने अच्छे अच्छे गुरु दिए हमें, है ना, सवाई गंधर्व जैसे गुरु। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, कब हुई थी? बिल्कुल सही बात शालू, 27 अक्टूबर सन 1917 में। कब? 27 अक्टूबर सन उन्नीस सौ सत्रह में इनकी मृत्यु हो गई थी। कब हुई? 27 अक्टूबर सन 1917 में इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे हम लोग। प्रश्न संख्या इकतीस, अब्दुल करीम खां जी द्वारा गाई गई ठुमरियां। देखिए ठुमरी एक ऐसी कला है, गायन शैली है जो थोड़ी सी चंचल प्रवृत्ति की होती है और बहुत बेहतरीन भी होती है गाने में। जैसे कि मैंने आप लोगों को एक ठुमरी सिखाई थी, शायद आप लोगों को याद होगी। सा ग म प म प नी सा सा नी द प म प नी द प म ग रे सा म ग रे ग सा। ये मिश्र खमाज में है, काफी प्रसिद्ध ठुमरी है। आज शाम मोहलई बांसुरी बजाए के, आज शाम आज शाम आज शाम आज शाम बांसुरी बांसुरी बजाए कान्हा, बांसुरी बजाए कान्हा सुध बिसराए के, आज शाम मोहलई बांसुरी बजाए के, आज शाम आज शाम आज शाम आज शाम। बहुत प्रसिद्ध ठुमरी है, है ना। और मैं ये कहूँगी छोटी छोटी चीज़ें आप लोगों को सिखाऊंगी जो आप लोग आगे जाकर अपने स्टूडेंट्स को सिखाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्धि प्राप्त होगी, काफ़ी ज़्यादा सराहना मिलेगी आप लोगों को। ठीक है, ऐसी ही एक छोटी सी ठुमरी और है जो मैंने आप लोगों से पहले भी कई बार शेयर की है। इन ठुमरियों को आप लोगों को सीखना चाहिए, ये आपके काम आएंगी, है ना। स्टूडेंट्स को सिखाने के काम भी आएंगी, आपके खुद के काम भी आएगी। एक और है, ना मानूंगी ना मानूंगी ना मानूंगी पिया प्यारे तो है कृष्ण के मनाए से मैं ना मानूंगी ना मानूंगी ना मानू, तू तो भयो निपट निडर झटपट पकड़त बाहिया, तू तो भयो निपट निडर झटपट पकड़त बाही, हे कृष्ण यशोदा को लाल ब्रज को गोपाल हे जी नंदलाल, हे कृष्ण यशोदा को लाल, ब्रज को गोपाल, ए जी नंद लाल। न मानूंगी न मानूंगी न मानूंगी पिया प्यारे तो हे कृष्ण के मनाए से मैं न मानूंगी न मानूंगी न मानू। बहुत अच्छी ठुमरी है ये, सारी ठुमरी आप लोगों को सीखनी चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। धन्यवाद, शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। ऐसी बहुत सारी चीज़ें मैं आप लोगों को सिखाती रहूंगी, थोड़ा थोड़ा आप लोगों के काम आती रहेंगी। प्रैक्टिकल वाली चीज़ों के लिए आप मुझे कुछ दे नहीं रहे हैं, कोई गुरु दक्षिणा नहीं दे रहे हैं। हालांकि बिना गुरु दक्षिणा के गुरु सिखाए तो ये बहुत बड़ी बात होती है, हमारे यहाँ तो होती है, है ना। तो हम लोगों को बहुत सारी मेहनत करनी है, बहुत सारी पढ़ाई करनी है, बहुत सारी चीज़ें सीखनी है, नई नई चीज़ें आप लोगों को सिखाती रहूंगी बीच बीच में, है ना। हम लोगों को क्लास को बिल्कुल ऐसे कहते हैं ना, एकदम एंटरटेनिंग क्लास रखना है, इंफॉर्मेटिव क्लास रखनी है इसको, और ऐसे बना के रखना है कि ना आप लोगों को नींद आए, ना आप लोगों को बिल्कुल भी बोरियत महसूस हो, और आप लोग बहुत सारी चीज़ें सीख भी जाए, है कि नहीं। म्यूजिक का syllabus आर्ट की क्लब जी मैं आपको डिस्कस करूंगी। आज म्यूजिक का syllabus आप लोगों को डिस्कस किया जाएगा, उसका समय आप लोगों को शॉर्ट्स के माध्यम से बता दिया जाएगा, तो आप लोग शॉर्ट्स को चेक करते रहा करिए। Bihar Adda247 के चैनल पर, YouTube चैनल पर मैं आपको जो जो भी शॉर्ट्स संगीत से संबंधित दूंगी, निश्चित तौर पर आप लोगों के लिए बहुत लाभकारी होंगे। वो सारे शॉर्ट्स आप लोग देखते रहिए बीच बीच में, ठीक है ना। Good evening Bharti, good evening. चलिए ठुमरियां बतानी है कौन कौन सी थी अब्दुल करीम खां की। तो देखिए इन्होंने दो ठुमरियां हैं जो बहुत प्रसिद्धि पूर्वक गाई हैं, मतलब काफी प्रसिद्धि उन ठुमरियों को मिली है। एग्जाम पास होने दीजिए, मैं गुरु दक्षिणा, बिल्कुल बिल्कुल अतुल, गुरु दक्षिणा के तौर पर मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप लोगों के मुस्कान ही चाहिए। आप लोग क्वालिफाई करने के बाद जो थोड़ी सी वो कहते हैं ना दंतुरित मुस्कान दिखाएंगे, वही मेरे लिए गुरु दक्षिणा है, ठीक है। चलिए अब्दुल करीम खान ने जो दो ठुमरियां गाई उनमें है मत जई हो राधे जमुना के तीर, तीर का मतलब होता है किनारे, ठीक है। तो लिख लो कौन सी हो जाएगी, मत जहियो राधे जमुना के तीर, तीर मतलब किनारा, ठीक है। और एक और ठुमरी है इनकी प्रसिद्ध ठुमरी जो इन्होंने गाई है, वो हो जाएगी आपकी पिया बिन ना ही आवत चैन, पिया बिन ना ही आवत चैन, आवत चैन। आप ऐसी जगह पर बैठकर क्लास ले रहे हैं ना कि आप लोगों को बिल्कुल एकदम तसल्ली पूर्वक बैठ जाइए, जितना करा रही हूँ अगर उतना अच्छे से आप लोगों ने कर लिया तो एग्जाम क्वालिफाई होने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। शुक्रिया दीपू, दीपू जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल बिल्कुल वर्षा, नहीं ऐसा नहीं है सुरुचि, मैं सभी से बात करना पसंद करती हूँ, लेकिन क्या करूँ, ठीक है। चलिए आ, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब्दुल करीम खां का पहनावा। देखिए, कुछ संगीतज्ञ ऐसे रहे हैं जो अपने पहनावे के लिए जाने जाते हैं। एक विशेष तौर का पहनावा, जैसे कि मान लो हम बात करें फयाज खान जी के बारे में, हम बात करें बड़े गुलाम अली खान जी के बारे में, तो ऐसे ही अब्दुल करीम खान जी का भी एक पहनावा था जिससे वो जाने जाते थे। थे तो एकदम पतले दुबले से, लेकिन आवाज़ बड़ी मधुर थी इनकी। तो अब्दुल करीम खान जी का पहनावा क्या था वो बताना है आप लोगों को। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या होगा। नहीं अजय, जितनी कट ऑफ मैंने बताई थी अप्रोक्सीमेटली उतनी ही कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है, बहुत ज्यादा कुछ अंतर नहीं आएगा। अब्दुल करीम खां का पहनावा क्या था, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए। अब्दुल करीम खां का पहनावा, देखिए वो बंद गले का कोट पहनते थे, साफा पहनते थे और हाथ में एक छड़ी लेकर रहते थे, ठीक है। क्या हो जाएगा, क्या क्या पहनते थे वो? एक तो बंद गले का कोट, बंद गले का कोट, ज्यादातर काले रंग का कोट होता था वो, ठीक है। सिर पर साफा पहनते थे और हाथ में छड़ी रखते थे हमेशा, ठीक है ना, हाथ में छड़ी। ये अब्दुल करीम खां जी की पहचान थी, ठीक है ना। बंद गले का कोट, साफा और हाथ में छड़ी, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, हाथ में छड़ी रहती थी उनकी हमेशा, जब वो चलते थे तो हाथ में छड़ी रखते थे अपने, ठीक है। इसको लिख लीजिए सभी लोग, कॉपी में लिख लिया सभी ने। STET का कट ऑफ कितना जाएगा? तेजस्विनी, वो क्वालिफाइंग नेचर का एग्जाम है, कट ऑफ नहीं होती है, उसके बारे में चर्चा करूंगी, चिंता ना करो। पहले पढ़ाई तो हो जाए, अभी पढ़ लें एक घंटा, और मेरी कोशिश है कि कम से कम 45-50 प्रश्न आप लोगों को कराए जाएं, पूरी कोशिश मेरी यही है। गुड इवनिंग प्रिया, सबने लिख लिया ना ये? चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 33 कह रहा पंडित अहोबल कहाँ के निवासी थे? पंडित अहोबल, इनका नाम आपने बहुत बार सुना होगा, इनसे जुड़े हुए प्रश्न आपको बीपीएससी के इस बार वाली परीक्षा में भी देखने को मिले हैं। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। कब से क्लास शुरू होती है प्रिया? रोज आना 3 बजे से 5 बजे तक आपकी क्लास रहेगी। पूरे 2 घंटे मैं आप लोगों की रोज क्लासेस यूट्यूब पर रखूंगी। यूट्यूब पर प्रश्न के माध्यम से हम लोग syllabus की बहुत सारी चीजें करेंगे, ठीक है। तो 3 बजे से लेकर 5 बजे तक रोज 2 घंटे क्लासेस होंगी, ठीक है। साफा सिर पर पहना जाता है, साफा नहीं देखा है आप लोगों ने? वो सुना है, हम्म, ख्वाजा मेरे ख्वाजा, निजा बाबा निजा बाबा निजा बाबा निजा बाबा दिल में समा जा, सारे बाबा सारे बाबा सारे बाबा सारे बाबा शाम का जाही अली का दुलारा है। उसमें साफा पहनकर ऐसे लोग ऐसे नाच रहे होते हैं, वो साफा होता है सिर का, ठीक है।
चलिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, गुड इवनिंग राइडर जी, गुड इवनिंग। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। पंडित अहोबल कहाँ के निवासी थे, कहाँ के रहने वाले थे? अंजीता जी मैंने उस पर बात की है अच्छे से, आप पुरानी वीडियोस देख सकते हैं, बीपीएससी के कट ऑफ पर मैंने बात की है, ठीक है। 9 से 10 बजे तक रात में, अब तो तेजस्विनी वो नहीं होगी, अब तो सुबह हुआ करेगी, 3 बजे से 5 बजे तक, मतलब शाम में ही। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया अंजलि, यही उम्मीद थी आप लोगों से। बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। पंडित अहोबल कहाँ के निवासी थे? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही बात, दक्षिण भारत के रहने वाले थे पंडित अहोबल। कहाँ के थे? दक्षिण भारत के निवासी थे पंडित अहोबल। विशिष्ट जगह का तो पता नहीं चलता कहाँ के थे, लेकिन कहा जाता है कि दक्षिण भारत के रहने वाले थे, ठीक है। अगले प्रश्न का उत्तर, इनके पिता कौन थे, इनके पिता का नाम क्या था? सभी लोग बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। पंडित अहोबल के पिता का नाम क्या था? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग। निगाहें मिलाने, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा तेजस्विनी, डोंट वरी। देखो कोशिश करते रहना चाहिए, आप सभी लोगों को कोशिश करते रहना चाहिए। मेरा कहना यह है कि निरंतर प्रयासरत रहेंगे तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसे आप पा नहीं सकते, है ना। है ना, वो एक गाना है ना, आ, आज से ही चालू हुई है राधा क्लास, आज से ही हमारी क्लास हो रही है। आपने गाना सुना होगा, मैं आ, बहुत बार अक्सर इस गाने को गुनगुनाती रहती हूँ। रुक जाना नहीं तू कभी हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। तो भाई रुकना सच में बेहतर नहीं होता है, मुख्य धारा में बने रहेंगे और चलते रहेंगे तो चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। पंडित अहोबल के पिता का नाम फटाफट से बताइए सभी लोग क्या होगा। पंडित अहोबल के पिता का क्या नाम था? जल्दी से बताइए सभी लोग। देखिए पंडित अहोबल के पिता थे श्री कृष्ण जी, बहुत बड़े पंडित थे। क्या नाम था? श्री कृष्ण नाम था, श्री कृष्ण पंडित। और बहुत बड़े प्रकांड पंडित भी थे ये, मतलब विद्वान थे बहुत बड़े, ठीक है ना। तो क्या हो जाएंगे? श्री कृष्ण पंडित इनके पिता का नाम हो जाएगा, ठीक है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं। पिछली बार 8 की क्लब जी का एस्टेट 1 नंबर से रह गया, इस बार 10 नंबर से आगे जाएंगे कम से कम, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर, प्रश्न संख्या 35। 35 नंबर में क्या पूछा है? पंडित अहोबल ने संगीत पारिजात पुस्तक का लेखन किस वर्ष में किया? संगीत पारिजात पुस्तक इनके द्वारा रचित पुस्तक है, काफी प्रसिद्ध पुस्तक है पंडित अहोबल जी द्वारा कृत। तो बताइए इस पुस्तक का लेखन इन्होंने किस वर्ष में किया? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, और कहाँ पर किया था ये भी बताइएगा, ठीक है। अहोबल जी ने संगीत पारिजात पुस्तक का लेखन किस वर्ष किया और किस जगह पर रहकर किया, दोनों बताइएगा। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा।
जल्दी से बताइए। नी रे ग रे मा ग रे नी रे सा नी रे गा मा ग रे नी रे सा। जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। सखी री आली पिया बिना, बताइए जल्दी से क्या होगा। 1625, 1650, वेरी गुड। सत्रहवीं शती का मध्य, कई बार ऐसे कहा जाता है सत्रहवीं शती का मध्य, कई बार ऐसे कहते हैं 1650, एक ही बात है, ठीक है। दोनों में आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना, दोनों का मतलब एक ही है। सत्रहवीं शती का मध्य कह लीजिए या 1650 कह लीजिए, एक ही बात है। 1600 मतलब सोलहवीं शती तो पूरी हो गई, 1601 भी शुरू हुआ तो सत्रहवीं शती का, सत्रहवीं शती का मध्य इसलिए क्योंकि 1650 की बात हो रही है, आधा वर्ष बीत गया है, आधा शत बीत गया है, ठीक है। 1650 लिख लीजिए इसको कॉपी में, सत्रहवीं शती का मध्य या फिर 1650। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगले प्रश्न का उत्तर, प्रश्न संख्या 36 कह रहा पंडित अहोबल ने श्रुति के लिए किस विशेष चीज की कल्पना की? श्रुति हेतु उन्होंने श्रुति के बारे में काफी सारी चीजें बताई थी, तो ऐसी कौन कौन सी चीजें थी अहोबल जी ने अपनी संगीत पारिजात पुस्तक में जिसकी परिचर्चा परिचर्चा जिसकी चर्चा अपनी पुस्तक में की है। अमरेश जी syllabus आपको बता दिया जाएगा, डोंट वरी। syllabus के बारे में आप लोगों को मैं शॉर्ट्स के माध्यम से जानकारी दूंगी। कंप्लीट syllabus का मैं पूरी तरीके से विश्लेषण कराऊंगी, क्या क्या आपके syllabus में रहने वाला है उसके बारे में बातचीत होगी, ठीक है, डोंट वरी। पंडित अहोबल ने श्रुति के लिए किस विशेष चीज की कल्पना की? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। फटाफट से सभी लोग उत्तर देंगे। पंडित अहोबल ने श्रुति के लिए किस विशेष चीज की कल्पना की? बताइए जल्दी से क्या होगा। फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। अहोबल ने श्रुति हेतु किस विशेष चीज की कल्पना की? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा उत्तर, फटाफट से बताइए, जल्दी से बताओ सभी लोग क्या हो जाएगा। भाई अमरेश, एक बार ये प्रश्न पूछोगे तब भी वही उत्तर दूंगी, एक हजार बार पूछोगे तब भी यही दूंगी, दस हजार बार पूछोगे तब भी यही दूंगी। तो बार बार पूछ के ऐसा तो है नहीं कि उत्तर बदलेगा। रुक जाओ, धैर्य रखो, आज शाम में या फिर कल सुबह में आप लोगों से syllabus डिस्कस किया जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। चलो अब बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दो सभी लोग। किस किस चीज की? देखिए इन्होंने एक तो आ, अच्छा हाँ एक चीज और, एक चीज भूल गई हूं मैं, लिख लीजिएगा कि इन्होंने संगीत पारिजात पुस्तक का जो लेखन किया वो धनबड़ में किया था, ठीक है।
धनबड़ में इन्होंने संगीत पारिजात पुस्तक का लेखन किया था 1650 में। जगह का नाम भी लिख लेना धनबड़, ठीक है, जगह का नाम भी लिख लेना सभी लोग, धनबड़, ठीक है ना। चलो अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि श्रुति के लिए उन्होंने किस चीज की, किस विशेष चीज की स्थापना की, कल्पना की, तो वो थोड़ा सा जान लीजिए। एक तो इन्होंने काल्पनिक माप रखा कि हर श्रुति के बीच में काल्पनिक माप कितना है। कंफर्म तो नहीं था लेकिन कल्पना की कि एक श्रुति से दूसरी श्रुति के बीच का श्रुति अंतर कितना है। इन्होंने श्रुत्यांतर के काल्पनिक माप के बारे में बताया कि एक श्रुति से दूसरी श्रुति के बीच में अंतर कितना है, इसकी कल्पना इन्होंने की। श्रुति के स्थान पर वैज्ञानिक माप की, भाई श्रुति के स्थान पर वैज्ञानिक तरीके से माप क्या होना चाहिए उसके बारे में कल्पना की। तो ये भी लिख लो, श्रुति के स्थान पर स्थान पर वैज्ञानिक माप, वैज्ञानिक तरीके से बताया कि श्रुति का स्थान क्या होना चाहिए, ठीक है। इन्होंने बताया कि एक श्रुति का स्थान क्या होना चाहिए, वैज्ञानिक तरीके से क्या होना चाहिए, ठीक है। तो एक इसके बारे में इन्होंने चर्चा की। इसके अलावा इन्होंने चर्चा की कि तार की लंबाई और आंदोलन कितना होना चाहिए। तार की लंबाई इन्होंने रखी, उसकी कल्पना की, और आंदोलन संख्या, इन सब चीजों की कल्पना इन्होंने श्रुति के मध्य की, श्रुति के बारे में की, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें आप कॉपी में लिख लीजिए, एक भी चीज मिस ना हो जाए, क्योंकि एक भी चीज मिस हुई तो उसी से प्रश्न बना तो आप लोग कर नहीं पाएंगे। कॉपी में सभी लोग इसको लिख लीजिए। श्रुति के काल्पनिक माप, श्रुति के स्थान पर वैज्ञानिक माप, तार की लंबाई और आंदोलन संख्या, इन सब चीजों के बारे में उन्होंने कल्पना की थी अपनी पुस्तक संगीत पारिजात में। सभी लोग इसको लिख लीजिए, फटाफट से लिख लीजिए सभी लोग, जल्दी से लिखिए, क्या हो जाएगा। सभी ने लिख लिया? लिख लिया सभी ने? म्यूजिक इज लाइफ जी और, और भी पूछ रहे हैं। हेलो अयाज, राधे राधे। अमरेश आप भी पूछ रहे हैं। बुक के बारे में भी मैं चर्चा करूंगी अच्छे से, बुक कौन कौन सी चाहिए, ठीक है। बुक के बारे में भी मैं परिचर्चा करूंगी, कल उस विषय पर बात होगी कि आपको कौन कौन सी बुक लेनी चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए भी निश्चिंत रहिए, बुक के बारे में बताऊंगी आप लोगों को। अच्छा, अगला प्रश्न, सबसे पहले किसने वीणा के तारों पर स्वरों की स्थापना की?
कौन वो व्यक्ति था जिसने सर्वप्रथम वीणा के तारों पर स्वर की स्थापना की? बताइए जल्दी से, सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, क्या हो जाएगा? वीणा के तारों पर सर्वप्रथम स्वरों की स्थापना करने वाला व्यक्ति कौन है? जल्दी से बताइए क्या होगा। रंजू जी, हिंदी के बारे में अभी कुछ नहीं कह पाऊंगी मैं, हिंदी की क्लासेस अभी शुरू नहीं हो रही हैं, अभी कोई जानकारी भी नहीं है कि कब से शुरू होंगी, होंगी भी या नहीं होंगी इसके बारे में भी जानकारी नहीं है। आप अपनी तैयारी अपने हिसाब से करते रहिएगा, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। सर्वप्रथम वीणा के तार पर स्वरों की स्थापना वैज्ञानिक आधार पर किसने की? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर। क्या होगा प्रश्न का उत्तर? बिल्कुल सही बात, पंडित अहोबल जी के द्वारा ये किया गया। किसके द्वारा? पंडित अहोबल जी के द्वारा। हालांकि बाद में पंडित अहोबल जी ने जो छोटी मोटी कमियां छोड़ दी थी उन सभी कमियों को पूरा करने के लिए बाद में श्रीनिवास जी ने स्वरों की स्थापना वैज्ञानिक आधार पर की और पूरे अच्छे तरीके से की थी, ठीक है ना। निकल जाएगा कुकू के के सिंह जी, बस थोड़ा सा तैयारी को दुरुस्त रखिएगा, जो जो चीजें करा रही हूँ वो सारी चीजें करते रहिएगा। बिल्कुल मिलेगा यूके प्रेमी जी, इसका पीडीएफ भी मिलेगा आप लोगों को। उसके लिए Bihar Adda247 के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा। जो अभी क्लास में आप बैठे हैं, जिस क्लास को आप देख रहे हैं, उसी क्लास के एंड होने पर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में आप देखेंगे तो एक लिंक आपको दिखाई देगा टेलीग्राम चैनल का, उस पर क्लिक करिएगा, टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड कर लीजिएगा अपना। टेलीग्राम को डाउनलोड करने के बाद चैनल को अपना सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, टेलीग्राम चैनल को, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, तो क्या हो जाएगा, पंडित अहोबल जी के द्वारा सर्वप्रथम वीणा के तारों पर स्वरों की स्थापना की गई। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, इसलिए एक बार जोर देकर कह रही हूँ कि इस प्रश्न को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, सर्वप्रथम किसने सप्तक में बारह स्वरों का प्रयोग किया? सबसे पहले किसने सप्तक में बारह स्वरों का प्रयोग किया? बारह स्वरों की बात हो रही है, वीणा के तार पर स्वरों की स्थापना की बात हो रही है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा उत्तर कि सबसे पहले किसने सप्तक में बारह स्वरों का प्रयोग किया? कौन वो व्यक्ति था जिसने सबसे पहले बारह स्वर स्थापित किए एक सप्तक में? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए क्या होगा, जल्दी से उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर देंगे सभी लोग। अहोबल जी ने, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि अहोबल जी ने बारह स्वरों का प्रयोग किया। हाँ, इन्होंने बारह स्वरों का ही प्रयोग किया था, क्योंकि इन्होंने स्वर तो बताए थे बारह से ज्यादा, लेकिन वो कायदे में बारह ही थे। क्यों? क्योंकि एक स्वर के एक से ज्यादा नाम इन्होंने प्रयोग किए थे, इसलिए स्वर ज्यादा दिख रहे थे, लेकिन कायदे में वो ज्यादा थे नहीं, वो स्वर बारह ही थे, बस एक स्वर के एक से ज्यादा नाम थे। तो इस लिहाजन बारह स्वरों को पहली बार इन्होंने ही एक सप्तक में प्रयोग किया था, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिएगा कि एक सप्तक में बारह स्वरों का सर्वप्रथम प्रयोग किया था आपके अहोबल जी ने। ये प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है ना, ये प्रश्न पूछा जाएगा, इसको याद रखना है आप लोगों को।
अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग। प्रश्न संख्या उनतालीस, उनके द्वारा रचित ग्रंथ में कितने स्वरों की व्याख्या की गई है? अब यहाँ पर स्वरों की व्याख्या के विषय में पूछा गया है। ये प्रश्न थोड़ा अलग है, दोनों प्रश्नों को अलग अलग देखिएगा, ठीक है ना। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। खुशी डोंट वरी, मेरे हिसाब से हो जाना चाहिए, अभी देखते हैं वैसे, ठीक है। थोड़ा सा प्रभाव तो रौनक पड़ेगा लेकिन बहुत ज्यादा नहीं पड़ेगा। हाँ रत्नेश जी, रोज तीन बजे से क्लास होगी, तीन से पांच डेली होगी, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। उनके द्वारा, उनके द्वारा किसके द्वारा? अहोबल जी के द्वारा। अहोबल जी के द्वारा रचित ग्रंथ में कितने स्वरों की व्याख्या कुल की गई है? फटाफट से बताइए सभी लोग क्या हो जाएगा। जल्दी से बताइए सभी लोग उत्तर क्या होगा इसका। अहोबल जी के द्वारा ग्रंथ में कितने स्वरों की व्याख्या कुल जमा की गई है? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग क्या होगा। जल्दी से बताइए सभी लोग कितने स्वरों की व्याख्या की गई है। थोड़ा सा ध्यान से, कितने स्वर हो जाएंगे कुल? ध्यान रखिएगा, कुल स्वर उन्होंने बताए हैं कितने। कुछ लोग कहते हैं उनतीस, कुछ लोग कहते हैं उन्नीस, कुछ लोग कहेंगे उन्नीस, कुछ लोग कहेंगे उनतीस। कायदे में वो क्या है? उनतीस हैं। कितने हैं? उनतीस स्वरों की व्याख्या उन्होंने की है, ठीक है। अब उसमें से उनतीस स्वरों में से मैं बता दूं, उनतीस स्वरों में आपके सात स्वर तो हो गए शुद्ध स्वर। कितने हो गए? सात तो हो गए शुद्ध स्वर। अब विकृत स्वरों की बात कीजिए तो बाकी बचे हुए बाईस स्वर इनके विकृत स्वर हैं। अहोबल जी के बाईस स्वर हैं जो विकृत हैं, लेकिन ये बाईस स्वर भी अलग अलग हैं, तीव्र भी हैं कोमल भी हैं। तो इन्होंने दो अलग अलग तरीके से विभाजित किया है, तीव्र और कोमल के रूप में। अगर सात स्वरों को छोड़ दिया जाए तो बाईस स्वर इनके विकृत स्वर हैं। कितने हैं विकृत? बाईस, ठीक है। कुल उनतीस स्वरों के बारे में व्याख्या की गई है, लेकिन ध्यान रखना ये नाम रिपीट है, ऐसा नहीं है कि इनके स्वर उनतीस हैं, नहीं, स्वर तो उतने ही है, बाईस श्रुतियां हैं तो बाईस से ज्यादा कैसे स्वर हो जाएंगे। लेकिन इन्होंने कुल जमा बारह स्वरों को ही माना है जो मुख्य माना है, ठीक है। बारह स्वर इन्होंने मुख्य माने हैं, बस बारह के नाम इतने रख दिए गए हैं जिसकी वजह से उनतीस दिखाई देते हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न का उत्तर, अहोबल जी ने संगीत पारिजात पुस्तक में कितने अध्याय लिखे हैं? संगीत पारिजात पुस्तक के अध्याय पूछ रहा है कि कितने अध्याय संगीत पारिजात पुस्तक में लिखे गए हैं, उनके नाम भी हमें याद रखने, नाम क्या होंगे। जल्दी से सभी लोग उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा फटाफट से। थैंक यू कुकू जी, बस अच्छे से तैयारी करते रहिए आप लोग, आप लोगों के साथ मैं ऐसे ही बनी रहूंगी, ठीक है। बताइए जल्दी से उत्तर क्या हो जाएगा। अहोबल कृत संगीत पारिजात में कितने अध्याय हैं? सोनी अभी कुछ भी कहना सही नहीं होगा, बहुत सारी चीजें बदल गई हैं, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, कितने अध्याय रखे गए हैं संगीत पारिजात में? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा। संगीत पारिजात में कुल कितने अध्याय रखे गए हैं, बताइए जल्दी से।
जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद खुशी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। बिल्कुल पांच अध्याय हैं। कितने अध्याय हैं? पांच अध्याय हैं आपके संगीत पारिजात में। अब उन अध्यायों के नाम लिख लीजिए सभी लोग। कितने अध्याय हो जाएंगे? पांच। राइज अप मिथिला जी, अलग से डीएसएसबी की क्लास नहीं होगी, यही क्लास आपको डीएसएसबी में भी काम करेगी, ठीक है, अलग से डीएसएसबी की क्लास नहीं होगी। तो पांच अध्याय हैं कुल जमा। अब पांच अध्यायों के नाम लिख लीजिए। सबसे पहला अध्याय है आपका स्वर प्रकरण। क्या हो जाएगा पहला अध्याय? स्वर प्रकरण। पहला अध्याय लिखिए सभी लोग, एक एक करके अध्याय लिखिए सारे, कौन कौन से हो जाएंगे। पहला अध्याय है आपका स्वर प्रकरण, इसमें स्वर के बारे में बताया गया है पूरी तरीके से, ठीक है। दूसरा जो अध्याय हो जाएगा आपका वो हो जाएगा मूर्छना प्रकरण, उसमें मूर्छना के बारे में बताया गया है, ठीक है, मूर्छना प्रकरण, मूर्छना के बारे में परिचर्चा की गई है। तीसरा अध्याय लिखिए सभी लोग, क्या हो जाएगा? तीसरा अध्याय हो जाएगा स्वर विस्तार प्रकरण। क्या हो जाएगा? स्वर विस्तार प्रकरण, स्वर विस्तार प्रकरण। चौथा जो आपका अध्याय हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? गमक प्रकरण। क्या हो जाएगा? गमक प्रकरण। और अंतिम जो प्रकरण हो जाएगा आपका संगीत पारिजात का वो कौन सा हो जाएगा? समय प्रकरण। कौन सा हो जाएगा? समय प्रकरण। ये पांच अलग अलग अध्याय हैं, पांच अलग अलग अध्याय दिए गए हैं आपके अहोबलकृत संगीत पारिजात में, ठीक है। तो कौन कौन से हो जाएंगे आपके? स्वर प्रकरण, मूर्छना प्रकरण, स्वर विस्तार प्रकरण, गमक प्रकरण और समय प्रकरण। ये पांच प्रकरण या पांच अध्याय कह सकते हैं आप किसके? अहोबलकृत संगीत पारिजात के, ठीक है। पांचों अध्यायों का नाम लिख लीजिए, कई बार पूछ लिया जाता है कि फला फला अध्याय किसकी, किस संगीतज्ञ की पुस्तक का है, ऐसे करके प्रश्न बन जाएगा, आप इसको अच्छे से लिख लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, उस प्रश्न को सुन लीजिए सभी लोग। अहोबल ने बाईस श्रुतियों को कितने भागों में विभाजित किया है? अहोबल ने बाईस श्रुतियों को कितने भागों में विभाजित किया, मतलब कि वर्ग बांटे हैं। अहोबल जी ने संग, संगीत में जो श्रुतियां हैं, बाईस श्रुतियां, उनके भी वर्ग बांटे हैं, वो कितने वर्गों में उनको विभाजित किया है? बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। गुड आफ्टरनून माहिया जी, बताइए जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा उत्तर। अहोबल ने बाईस श्रुतियों को कितने वर्गों में विभाजित किया है? फटाफट से उत्तर दीजिए सभी लोग, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा उत्तर?
सभी लोग उत्तर दीजिए फटाफट से, क्या होगा? अहोबल ने बाईस श्रुतियों को कितने वर्गों में विभाजित किया है? जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए, जल्दी से बताइए क्या होगा। पांच भागों में, बिल्कुल पांच प्रकार बताए हैं श्रुति के। कितने प्रकार बताए हैं? पांच प्रकार। कौन कौन से? पहला दीप्ता, दूसरा आयता, तीसरा करुणा, चौथा दीप्ता, आयता, करुणा, मध्या और मृदु। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? मृदु, और पांचवा हो जाएगा आपका मध्या। ये पांच प्रकार हो जाएंगे आपके अहोबल की जो श्रुतियों के प्रकार है वो पांच हैं, दीप्ता, आयता, करुणा, मृदु और मध्या। ठीक है, पांचों प्रकारों के नाम लिख लीजिए सभी लोग कॉपी में। ये पांचों प्रकार आपसे पूछे जा सकते हैं, दीप्ता, आयता, करुणा, मृदु और मध्या। ये पांच अलग अलग वर्ग हैं जो अहोबल जी ने श्रुतियों के लिए बनाए हैं। बाईस श्रुतियों को इन पांच अलग अलग भागों में विभाजित किया गया है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न का उत्तर देंगे सभी लोग। प्रश्न संख्या इकतालीस तक सबका हो गया है। प्रश्न संख्या बयालीस से देखिए, प्रश्न संख्या बयालीस देखिए क्या कह रहा है। अहोबल ने कुल कितने स्वर माने हैं? अहोबल अहोबल जी ने कुल कितने स्वर माने हैं? संगीत पारिजात की बात हो रही है कि अहोबल ने कुल कितने स्वर माने हैं। ठीक है, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। राइज अप मिथिला जी, वो 26 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। जनक, जनक के बारे में आप लोग जानते होंगे। गुड इवनिंग आजाद जी। जनक के बारे में आप लोगों को शायद पता होगा, नहीं पता है तो वीडियो के अंत में आप लोगों को बताया जाएगा, क्लास के एंड में, अभी तो नहीं, पहले क्लास खत्म होने दीजिए, पूरी क्लास जब खत्म हो जाएगी तो उसके बाद इत्मीनान से बताऊंगी कैसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं बैच को, जिसमें संपूर्ण रूप से अगर कोई ऐसे भी चाहता है कि भाई नहीं क्वेश्चंस तो यहाँ हो रहे हैं लेकिन हम लोगों को थ्योरी भी करनी है, क्योंकि STET की परीक्षा भी अच्छे से पास करनी है और उसके बाद बीपीएससी में भी हमें लाभ चाहिए, या बाकी जो संगीत की परीक्षाएं होंगी जो आपकी टीचर संबंधी परीक्षाएं होंगी, अभी तो ये आपकी क्वालिफाइंग नेचर की परीक्षा है, इसके अलावा टीचर संबंधी जो जैसे यूपी की परीक्षा आने वाली है, अब यूपी में वैकेंसी आने वाली है जल्दी ही, है ना, दिल्ली में डीएसएसबी की वैकेंसी चल रही है अभी टीजीटी वाली, इसके अलावा आपकी टीजीटी की छोड़ दी जाए तो फिर केवीएस एनवीएस में वैकेंसी आने वाली है, Bihar में भी ट्री थ्री आपका आने वाला है बीपीएससी का, तो काफ़ी ज़्यादा आपके पास संभावनाएं हैं और भी संभावनाएं, इसके अलावा भी संभावनाएं। अगर आप संगीत शिक्षक के लिए कहीं पर तैयारी कर रहे हैं तो बहुत सारी संभावनाएं आपकी बनती हैं, सैनिक स्कूल है वहाँ पर संभावनाएं बनती है। तो आप लोगों को तैयारी के लिए थ्योरी को अच्छे से तैयार, क्योंकि हर जगह आसान प्रश्न हो ये ज़रूरी नहीं है। बीपीएससी तो आसान प्रश्न लेगी ही, आसान से मॉडरेट प्रश्न रहेंगे आपके, लेकिन हर जगह आप लोगों को आसान प्रश्न नहीं मिलेंगे, तो उसके लिए आपको थ्योरी अच्छे लेवल की पढ़नी ज़रूरी है। और हो सकता है बीपीएससी ट्री थ्री में इस बार लेवल बढ़ाए भी, क्योंकि अभी तो आनन फानन में परीक्षा ली गई है, आगे आनन फानन में परीक्षा नहीं लेगी, और आगे आनंद आनंद फानंद में परीक्षा नहीं लेगी तो आपको दिक्कत भी होगी, और दिक्कत होगी तो फिर उसके लिए तैयार रहना पड़ेगा। तो बहुत सारी अलग अलग संगीत की किताबें आप लोगों को पढ़नी पड़ेंगी। संगीत की किताबों के बारे में मैं चर्चा करूंगी, क्लास से अलग मैं एक बार इसके विषय में चर्चा कर लूंगी कौन कौन सी किताबें आपको पढ़नी चाहिए। सारी किताबें क्रमवार मैं आप लोगों को बता दूंगी कौन कौन सी किताबें आप लोगों को संगीत के लिए तैयार करनी है। आपके पास जनवरी फरवरी पूरे दो महीने हैं, मार्च में आप लोगों की परीक्षा होनी है और अभी दिसंबर में भी लगभग दस बारह दिन बचते हैं, तो आपके पास लगभग ढाई महीने का समय है, है ना। बीपीएससी आप तीन बार दे सकते हैं के के सिंह जी, ठीक है ना। ईएमआरएस का देखिए, ईएमआरएस में भी आप लोगों को काफ़ी मेहनत करने की जरूरत है। अभी छब्बीस तारीख को शायद परीक्षा है ईएमआरएस वालों की, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब आ, कुल मिलाकर आप लोगों को तैयारी थोड़ी मजबूत रखनी होगी संगीत की। और संगीत के साथ सबसे बड़ी समस्या ये है, अच्छी किताबें आपको नहीं मिलती। किताबें ऐसे मतलब छोटी मोटी चिल्लड़ के टाइप की किताबें तो ऐसे तो मिल जाएंगी आपको बाजार में, लेकिन वो आंसर उसमें ठीक नहीं मिले होंगे, सही जानकारी नहीं दी होगी, तो इस तरह की चीज़ें बहुत फ्रिक्वेंटली मिलती हैं संगीत में खासकर। तो तब आपको स्टैंडर्ड बुक पढ़ने की ज़रूरत होती है, और स्टैंडर्ड बुक पढ़ने के लिए समय भी चाहिए और चीज़ें भी चाहिए, नोट्स बनाने के लिए भी समय चाहिए, है कि नहीं। तो अहोबल ने कुल कितने स्वर माने हैं? उनतीस स्वर कुल माने हैं। कितने माने हैं? कुल उनतीस स्वर माने हैं, जिसमें से आपके सात स्वर क्या हो जाएंगे? शुद्ध हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं अलग अलग हिस्सों में बांट दूं तो सात स्वर शुद्ध हो गए और सात स्वर के अलावा देखोगे तो आठ कोमल हो गए और चौदह तीव्र हो गए, ठीक है। आठ स्वर कैसे हैं? कोमल हैं, और चौदह स्वर कैसे हैं? तीव्र हैं, ठीक है। तो सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और चौदह कितने हो गए? उनतीस स्वर हो गए कुल। तो ध्यान रखिएगा, आठ कोमल हैं, सात शुद्ध हैं और चौदह विकृत स्वर माने हैं। लेकिन ये एक से ज्यादा नाम है स्वरों के, ऐसा नहीं है कि इन्होंने स्वर इतने माने हैं, एक से ज्यादा नाम है, ठीक है। तो लिख लीजिए इसको भी कॉपी में कि उनतीस स्वर उन्होंने क्या माने हैं? कुल माने हैं, जिसमें कि सात शुद्ध स्वर माने हैं, आठ अपने कोमल स्वर माने हैं और चौदह स्वर उन्होंने तीव्र माने हैं, ठीक है। अगले प्रश्न का उत्तर सभी लोग देंगे। प्रश्न संख्या तिरालीस कह रहा है अहोबल ने वीणा के तारों पर कितने स्वरों की स्थापना की है? वीणा के तारों पर कितने स्वरों की स्थापना की गई है अहोबल जी के द्वारा? सभी लोग एक बार कमेंट बॉक्स में फटाफट से लिख करके बताएंगे कितने स्वरों की स्थापना उन्होंने वीणा के तारों पर की है, क्योंकि पहली बार वीणा के तारों पर स्वरों की स्थापना करने के लिए अहोबल जाने जाते हैं, है कि नहीं? तो बताइए जल्दी से सभी लोग क्या हो जाएगा, फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या होगा? अनुराधा बिल्कुल ऐप पर मैं आपको मिलूंगी, लेकिन अब STET के लिए मिलूंगी, ऐप पर नहीं मिल पाऊंगी। उसके पीछे कारण है क्योंकि अब क्लासेस का शेड्यूल बदल गया है, चीज़ें बदल गई हैं। आप लोग यहाँ मुझे मिल सकते हैं, यहाँ लोग बात कर सकते हैं आप सभी लोग, ठीक है ना। बिल्कुल निकलेगा प्रियंका, क्यों नहीं निकलेगा, हम नेगेटिव क्यों सोचें।
जितने भी बीपीएससी की तैयारी करने वाले हमारे साथ वाले जितने भी लोग थे, जितने भी हमारे बड़े भाई बहन, छोटे भाई बहन तैयारी कर रहे थे, उन सबसे मैंने एक ही चीज़ कही थी कि तैयारी करते रहिए, बिल्कुल परेशान मत होइए, पेपर इजी टू मॉडरेट रहेगा। रहा, आप लोग भरोसा रखेंगे, तैयारी अच्छे से करते रहेंगे तो निश्चित तौर पर तैयारी अच्छी होगी। ठीक है, बताइए जल्दी से, अहोबल ने वीणा के तारों पर कितने स्वरों की स्थापना की है? फटाफट से उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा? ट्री थ्री माहिया जी लगभग अगस्त सितंबर के आसपास आएगा, सितंबर के आसपास ट्री आना चाहिए आपका, जैसा कि अतुल प्रसाद जी ने बताया है। कैलेंडर जो जारी हुआ है उसमें सितंबर में दिया गया है बीपीएससी का ट्री थ्री, और अतुल प्रसाद जी जो जो कह रहे हैं वो सारी चीज़ें हो रही हैं, तो पूरी संभावना है कि ट्री थ्री आपका होगा। ठीक है, और अगर होगा तो आपके पास अच्छा मौका है, इस मौके को मत गवाइएगा। ठीक है, इस मौके को कोई भी मत गवाइए। और मुझे लगता भी है कि सारी की सारी वैकेंसीज फिल नहीं हो पाएंगी, क्राइटेरिया ऐसा है कि मुझे लगता नहीं है कि सारी वैकेंसी फिल हो पाएंगी, और अगर नहीं हुई और वैकेंसीज बच गई तब तो अगली बार वैकेंसी आनी तय है। ठीक है, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा? बिल्कुल बारह स्वरों की स्थापना की। कितने स्वरों की स्थापना की? बारह स्वरों की स्थापना की किसने? अहोबल जी ने वीणा के तारों पर। देखिए माने उन्होंने कुल बारह ही स्वर, वो एक अलग बात है कि उनतीस स्वर की चर्चा उन्होंने की है, उनतीस नाम उन्होंने स्वरों के बताए, लेकिन वो एक से ज्यादा नाम है एक ही स्वर के, लेकिन वैसे स्वर बारह ही थे। ठीक है ना, वैसे स्वर कितने हैं? बारह, तभी तो वो बारह स्वरों की स्थापना कर रहे हैं, वरना ज्यादा की करनी चाहिए थी, उनतीस स्वर बताते फिर। ठीक है ना, बिल्कुल है हीरानंद जी, ओबीसी में चांस हैं आपके साठ हैं तो सोचा जा सकता है, बिल्कुल सोचा जा सकता है। अगले प्रश्न का उत्तर चौवालीस, अहोबल ने कितने प्रकार के वर्ण माने हैं? वर्ण तो पता है ना आपको, गायन की शैली को कहते हैं वर्ण, गाने का तरीका। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा? अनिमेश जी क्लास के अंत में उसके बारे में चर्चा की जाएगी, अभी आप लोगों को प्रश्न करने हैं, पैंतालीस प्रश्न कम से कम अच्छे से कर लिए जाएं, उसके बाद हम चर्चा करेंगे कैसे आप जनक से जुड़ सकते हैं, जनक क्या है, सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करूंगी, अभी नहीं, पहले हम लोग पढ़ाई करेंगे। ठीक है, बताइए जल्दी से। आप भी भले मानुष हैं, जब यहाँ पढ़ा रही होती हूँ तो पूछ रहे होते हैं पेड क्लासेस बताइए, जब पेड क्लासेस के बारे में बता रही होती हूँ तो कहते हैं पढ़ाइए भैया, थोड़ा धैर्य रखिए। ठीक है, अहोबल ने कितने प्रकार के वर्ण माने हैं? और एक चीज़ और बता दूं, इस बार जनक में बहुत अधिक समय आप लोगों को नहीं मिलेगा क्योंकि बहुत तेज़ी से स्टूडेंट्स रजिस्टर करा रहे हैं, सबको मालूम है कि तैयारी कैसी कराई जाएगी, आप लोगों को भी मालूम ही है, है ना। तो निश्चित तौर पर इस बार आपके पास बहुत अधिक समय नहीं होगा। अगर आप वाकई गंभीर हैं और मेरे साथ जुड़कर तैयारी करना चाहते हैं तो थोड़ा सा जल्दी इस बार आप लोगों को दिखानी होगी। ठीक है, क्या हो जाएगा? कितने प्रकार के वर्ण? देखिए सामान्य तौर पर जो वर्णों के प्रकार हैं वो बदले नहीं हैं, उतने ही प्रकार हैं वर्णों के जितने की पहले माने गए हैं, मतलब जैसे भरत ने माने हैं या बाकियों ने माने हैं वैसे ही। ठीक है, तो वर्ण के प्रकार कितने माने गए हैं? चार।
कितने माने गए हैं? चार, जिसमें कि सबसे पहले आ जाएगा आपका स्थायी वर्ण, फिर आ जाएगा आपका आरोही वर्ण, फिर आ जाएगा आपका अवरोही वर्ण, फिर आ जाएगा आपका संचारी वर्ण। कौन सा आ जाएगा? संचारी वर्ण, ठीक है। इस प्रकार से चार प्रकार के वर्ण हो जाएंगे आपके। कितने हो जाएंगे? हाँ बिल्कुल सही बात। चलिए, तो क्या हो जाएगा? स्थायी, आरोही, अवरोही और संचारी, चार प्रकार के आपके वर्ण होते हैं, चार प्रकार की गायन शैलियां होती है, तरीके होते हैं गायन के, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ईडब्ल्यूएस फीमेल कैटेगरी में 78 नंबर टीजीटी में सिलेक्शन बिल्कुल हो जाएगा जी, राइज अप मिथिला जी, ठीक है। अंजीला जी तिरपन नंबर हैं टीजीटी में, जनरल कैटेगरी मुश्किल है थोड़ा सा, कुछ कह नहीं सकते लेकिन थोड़ा सा मुश्किल है। ये प्रश्न पूछा गया है आपका, पहले भी ये प्रश्न आया हुआ प्रश्न है पीजीटी में, तो इसलिए मैं पहले ही कहूँ इस तरह के प्रश्नों को थोड़ा सा ध्यान में रखते हुए आप लोगों को चलना है। जितने प्रश्न करा रही हूँ वो निश्चित तौर पर देखने को मिलेंगे, ध्यान रखना। तो अच्छे से प्रश्न की तैयारी कर लो आप लोग। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? संगीत पारिजात में कुल कितने श्लोक दिए गए हैं? आज का अंतिम प्रश्न, उसके बाद मैं चर्चा करूंगी कि कैसे आप लोगों को तैयारी करनी है। थोड़ा सा इसके विषय में चर्चा कर लेते हैं। आज हमारी पहली क्लास है, रोजाना तीन से पाँच हमारी यही क्लास रहेगी। रोजाना हम पचास प्रश्न करेंगे, डेली पचास प्रश्न होंगे, तो आप लोग तैयार रहिएगा डेली पचास प्रश्न के लिए भी, ठीक है। हाँ जी राइज अप मिथिला जी, कह तो दिया मैंने एक ही बार में आपको बता दिया कि बिल्कुल उम्मीदें हैं। अठहत्तर मार्क्स काफी अच्छे मार्क्स हैं आपके, पूरी उम्मीद है कि आपका हो जाएगा, ठीक है। चलिए बताइए जल्दी से, संगीत पारिजात में कुल कितने श्लोक दिए गए हैं? फटाफट से सभी लोग उत्तर दीजिए, क्या हो जाएगा? बिल्कुल है, बिल्कुल है चांस आजाद जी, बताइए जल्दी से कितने श्लोक हैं कुल? मुझे पता था बहुत सारे लोगों के अलग अलग श्लोक सामने आएंगे। इसका उत्तर सभी लोग देंगे, इसका उत्तर कोई नहीं चूकना चाहिए, सभी लोग इसका उत्तर देंगे। जल्दी से बताइए, फटाफट से उत्तर दीजिए। देखिए अहोबल जी ने ये जो ग्रंथ लिखा है संगीत पारिजात, इनके द्वारा रचित इस ग्रंथ में 500 श्लोक हैं। कितने श्लोक हैं? 500 श्लोक हैं। इन श्लोकों को अलग अलग पांच हिस्सों में बांटा गया है, जिन्हें आप प्रकरण कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? प्रकरण नाम से जान रहे हैं, ठीक है। तो ये जो प्रकरण आप देख रहे हैं इसमें 500 श्लोक रखे गए हैं और अलग अलग भांति भांति की चीजों पर रखे गए हैं। श्रुति है, स्वर है, मूर्छना है और गायन है। गायन शैली पर किस किस तरीके से अलग अलग चीजें मानी गई हैं, ठीक है ना। ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट, माहिया जी मैं जो क्लास आपकी लूंगी, आपकी जो जनक की जो क्लासेस होंगी उसी में मैं आप लोगों को अलग से, मतलब है नहीं ऐसा कुछ प्रावधान, लेकिन फिर भी अलग से मैं आप लोगों को मॉक कराऊंगी उसमें, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आपके संगीत पारिजात के आज के प्रश्न, या फिर और हमने तीन संगीतज्ञ आज पूरे किए, अब्दुल अब्दुल करीम खां और अहोबल जी पूरे किए और पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए प्रश्न कैसे लगे आप लोगों को, मजा आया प्रश्न करने में कि नहीं?
आनंद आया सभी को प्रश्न करने में? बताइए जल्दी से, प्रश्न करने में किस किस को आनंद आया, पहले मुझे ये बताइए, फिर हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा। बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी पूछ रहे हैं कि कैसे मैम तैयारी करें, तैयारी करने के लिए हमें तरीका बताइए, कैसे हम लोग तैयारी करें और हम कैसे आपके साथ जुड़कर तैयारी कर सकते हैं। तो उसके विषय में थोड़ी सी चर्चा कर देती हूँ मैं, आप लोग अच्छे से ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले क्या करना है आप लोगों को, देखिए तैयारी के लिए आपके पास दो साधन हैं अलग अलग, मैं दोनों साधन के बारे में बता देती हूँ। अगर आप तैयारी करना चाहते हो और आप लोगों को तैयारी करनी है बिल्कुल शुरू से, ठीक है, अच्छे से तैयारी करनी है, बिल्कुल जीरो से लेकर जीरो परसेंट से और हंड्रेड परसेंट तक आपको तैयारी करनी है, तो आपके पास दो तरीके हैं तैयारी के। दोनों तरीके अच्छे से बता रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। दोनों तरीके की तैयारी के लिए आपके पास एक तरीका है बुक्स और प्लस यूट्यूब का सेशन जो मैं आपका ले रही हूँ। यूट्यूब जो दो घंटे की क्लास आपकी चल रही है जिसमें आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका है आपका जनक, ठीक है। अब ये जो पहला तरीका है ये सेल्फ प्रिपरेशन का तरीका है, इसके लिए आपको खुद से तैयारी करनी होगी, ठीक है। इसमें आपको मैं सिर्फ मदद कर सकती हूँ क्वेश्चंस के माध्यम से, आप लोगों को थ्योरी में मदद नहीं कर पाऊंगी मैं, ठीक है। लेकिन यहाँ जनक जो है, इन दोनों चीज़ों में आपको क्या क्या करना है, बुक्स में आपको अपनी तरफ से राग परिचय भी, एनसीईआरटी भी, एससीईआरटी की किताबें भी, और साथ ही साथ भातखंडे संगीत शास्त्र भी, ये सारी किताबें आपको कंप्लीट करनी होगी। प्लस आपको ये सारी चीज़ें यूट्यूब की जितनी भी चीज़ें मैं आप लोगों को कराऊंगी ये पूरी करनी होगी। अगर आप ये दोनों चीज़ें पूरी कर लेते हैं तो STET भी निकल जाएगा, बीपीएससी में भी आपको लाभ मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर आप, क्योंकि एक चीज़ और बता दूं, इस बार STET पिछली बार की तरह नहीं आने वाला है। पिछली बार STET में कम समय दिया गया था इसलिए STET में प्रश्न ईजी थे, इस बार ईजी नहीं होंगे, ये बात ध्यान रखना। और इस बार बीपीएससी में भी ईजी नहीं होंगे क्वेश्चंस, ठीक है। लेकिन जनक में आपको क्या क्या कराया जाएगा, इसमें मैं आप लोगों को सारा स्टडी मटेरियल खुद दूंगी, ठीक है। आपको स्टडी मटेरियल कुछ भी खरीदने की जरूरत नहीं है, कोई किताब खरीदने की जरूरत नहीं है, किसी भी तरह का नोट्स लेने की जरूरत नहीं है, सारा स्टडी मटेरियल मेरा होगा। आपको इसमें मॉक टेस्ट मैं खुद कराऊंगी, ठीक है। आप लोगों को कंप्लीट syllabus इसमें मैं खुद दिलाऊंगी, ठीक है। कंप्लीट syllabus होगा इसमें आपका, और सारे सब्जेक्ट्स का syllabus होगा, ठीक है। सारे सब्जेक्ट्स इसमें आपके कवर होंगे जनक में। अगर आप यूजुअली बाहर से कहीं से राग परिचय की किताबें खरीदते हैं तो लगभग लगभग हज़ार रुपये में आपकी चारों भाग सिर्फ राग परिचय के आएंगे। उसके बाद भातखंडे संगीत शास्त्र है, बाकी किताबें हैं, ये सारी किताबें आपको परचेज करनी होंगी। प्लस आपको बाकी के सब्जेक्ट्स जैसे, जैसे कि मैथ्स है, रीजनिंग है, इंग्लिश हिंदी है, पेडागॉजी वगैरह है, है ना, ये सारी चीज़ें आपको खुद करनी होंगी, ठीक है। हाँ बिल्कुल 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 मधु जी, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आपको पीडीएफ दी जाएगी, बेफिक्र रहिए, ठीक है।
चलिए, तो मैं आपको क्या कह रही थी कि नहीं, YouTube मॉक पर नहीं होगा, मतलब YouTube पर तो मॉक होगा ही होगा, मॉक टेस्ट, ये तो क्वेश्चंस तो चल ही रहे हैं आपके। इसके अलावा जो कुछ कहते हैं ना कि मोस्ट अवेलेबल क्वेश्चंस जो होते हैं, जो सबसे ज़्यादा संभावना होती है आने की, उनकी बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। वो क्वेश्चंस के लिए अलग से मैं आप लोगों को कम से कम पांच मॉक, फुल मॉक पांच आप लोगों को यहाँ पर कराऊंगी, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और, इसमें जो मैं स्टडी मटेरियल आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगी वो क्या क्या होगा। इसमें आपका भातखंडे संगीत शास्त्र के नोट्स होंगे, ठीक है, चारों भाग के, भातखंडे संगीत शास्त्र के चारों भाग के नोट्स होंगे। राग परिचय मैं आपको इसी में प्रोवाइड करा दूंगी, राग परिचय के सारे नोट्स, एनसीईआरटी के सारे नोट्स इसी में प्रोवाइड करा दूंगी, और एनआईओएस की बुक के भी सारे नोट्स आपको इसके अंदर ही प्रोवाइड करा दूंगी, ठीक है, एससीईआरटी, एनआईओएस वगैरह। तो आपको अलग से कुछ भी करने की जरूरत इसमें नहीं पड़ेगी, इसमें आपको मेहनत खुद से करनी है, ठीक है। तो अगर आप चाहेंगे कि भाई ऐसा है नहीं हम मैम खुद से करना चाहते हैं, अगर आपके पास जुगाड़ नहीं है कि भाई मैम हमारे पास पैसे नहीं है, हम स्वयं से बिल्कुल कर सकते हैं, आप YouTube पर मैं आपको हेल्प करती रहूंगी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप ये चाहते हैं कि हमें कोई झंझट नहीं चाहिए, आप हमें सारी चीज़ें स्वयं कराइए, सारी चीज़ें करिए, क्वेश्चंस खुद कराइए हमें, मतलब ओवरऑल जो आपका पूरा का पूरा syllabus है वो खुद कंप्लीट कराइए। हम सिर्फ फोकस करना चाहते हैं जो ज़रूरी चीज़ें एकदम, वो कहते हैं ना, देखिए टीचर और खुद से पढ़ने में सिर्फ एक ही बात होती है, आपको बहुत सारा पढ़ना है, आपको नहीं पता आपको क्या नहीं पढ़ना, लेकिन मुझे पता है कि आपको क्या नहीं पढ़ना है और क्या आपको पढ़ना है, तो जो आपको पढ़ना है वही पढ़ाया जाएगा। तो बस एक छोटा सा ही अंतर हो जाता है, बाकी पूरी तरीके से मैं दोनों तरह से आप लोगों को सपोर्ट करूंगी। It is all up to you कि आप तैयारी कैसे करना चाहते हैं, मैं दोनों तरह से आपके साथ हूँ, ठीक है। अब अगर आप ऐसे तैयारी करना चाहते हैं तो किताबें मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ, भातखंडे संगीत शास्त्र, राग परिचय, एनसीईआरटी, एनआईओएस, ये चारों पुस्तकें आपको कवर करनी है। इसके अलावा YouTube की रोज दो घंटे की जो क्लासेज होंगी वहां से आप क्वेश्चंस करते रहिए तो आपकी चीजें कंप्लीट हो जाएंगी, ठीक है। अगर आप चाहते हैं, और हाँ इसके साथ अदर सब्जेक्ट्स भी करते रहिएगा, अदर सब्जेक्ट्स मत भूल जाइएगा, बाकी सारे सब्जेक्ट भी करते रहिएगा इनके साथ। और अगर आप ये चाहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, टॉपिक वाइज हमें सारी चीज़ें करनी है, सारे सब्जेक्ट्स भी हमें एक ही साथ चाहिए, तो आप ये वाला ऑप्शन चूज कर सकते हैं। मैं फिर कहूँगी ये पूरी तरीके से आपकी अपनी चॉइस है। कैसे ज्वाइन करना है वो बता देती हूँ। अगर आप जनक ज्वाइन करना चाहते हैं तो YouTube पर नहीं, गूगल पर सर्च करिएगा। सर्च करना है आप लोगों को अड्डा 24/7। क्या सर्च करेंगे आप लोग? गूगल पर सर्च करेंगे अड्डा 24/7, सर्च करेंगे, पहला ही ऑप्शन आपके सामने खुल के आएगा। आप इस पर क्लिक करिएगा, इस पर क्लिक करेंगे, ध्यान से सुनिएगा कैसे करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का प्लेटफॉर्म आपके सामने खुल के आएगा। यहाँ लिखा होगा ऑल कोर्सेज, इस पर टैप करिएगा। ऑल कोर्सेज पर टैप करने के बाद में यहाँ देखेंगे आप लिखा होगा सेकंड नंबर पर स्टेट एग्जाम, क्योंकि हम Bihar के स्टेट एग्जाम की बात कर रहे हैं। इस पर क्लिक करिएगा, क्लिक करेंगे, यहाँ आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। Bihar STET पेपर टू, अगर पेपर टू संगीत के लिए तैयारी कर रहे हैं तो क्या कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल हेल्प होगा राइज अप मिथिला जी, अगर आप जनक बैच ज्वाइन कर रहे हैं तो डीएसएसबी में आपको बिल्कुल हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। हाँ बिल्कुल एनआईओएस की भी संगीत की बुक है अपनी, ठीक है। ये Bihar STET पेपर टू लिखा है, Bihar STET पेपर वन लिखा है। अगर पेपर टू के लिए तैयारी कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करिएगा, पेपर वन के लिए तैयारी कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ Bihar STET पेपर वन पर जैसे मैंने क्लिक किया, ठीक है, क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसे विकल्प खुल के आएगा। अब यहाँ देखिए आप लोगों को लिखा है जनक Bihar STET 2024 music paper one nine tenth, ठीक है। इसमें लिखा है कि ये बैच स्टार्ट हो रहा है 26 दिसंबर से, इसी 26 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। आप लोगों को पर्याप्त समय दिया जाएगा, खूब अच्छे से मैं आप लोगों को टाइम दूंगी, खूब अच्छे से आप लोगों को पढ़ाऊंगी, उसके लिए आप निश्चिंत रहिएगा। आपको बिल्कुल भी अलग से कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारी चीजें आप लोगों को इसमें सारे सब्जेक्ट्स कवर कराए जाएंगे, ठीक है। ये बैच यहाँ उन्नीस सौ निन्यानवे लिखा है, परेशान मत होना, इस पर ऑफ है। आप इस पर क्लिक करेंगे बैच पर, तो क्लिक करने के बाद में ऐसे करके बैच आपके सामने खुल के आएगा, ठीक है। यहाँ देखेंगे ये बैच 26 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, 1000 सीट है जिसमें लगभग आधी से ज़्यादा सीट्स ऑलरेडी भर चुकी हैं। पाँच से दस क्लासेस का टाइम लिखा है, ये बदलेगा, ठीक है, ये क्लास का टाइम बदलेगा आपका, ठीक है। 200 से ज़्यादा घंटे की आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी इसमें, छः महीने की वैलिडिटी होगी, आप इसको बाद में भी देख सकते हैं, ऐसे नहीं कि आप फरवरी तक देखेंगे मार्च तक, नहीं, पूरे छः महीने तक आप इसको आगे तक देख सकते हैं, ठीक है। क्या क्या मिलेगा इसमें आप लोगों को रिकॉर्डेड सेक्शन भी मिलेगा, मतलब जो क्लास आप देख रहे हैं लाइव वो आप रिकॉर्डेड भी देख पाएंगे बाद में, ठीक है। साथ ही साथ इसमें डेढ़ सौ से ज़्यादा पीडीएफ का स्टडी मटेरियल मिलेगा, मतलब हर सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल आपको इसके भीतर ही मिलेगा, चाहे वो आपका रीजनिंग हो चाहे बाकी, मतलब कोई भी सब्जेक्ट हो, सारे सब्जेक्ट का स्टडी मटेरियल, सब्जेक्ट की क्लासेस आपको इसी में मिलेंगी, ठीक है। कैसे आप इसको, इसमें आपका STET कवर किया जाएगा। डीके सर आपको इसमें रीजनिंग पढ़ाने वाले हैं, कौशलेन सर जनरल स्टडीज पढ़ाएंगे। आपको आठ साल का एक्सपीरियंस है प्रियंका मैम को हिंदी पढ़ाने का, हिंदी वो पढ़ाएंगी, ठीक है। सिंटू सर आपको इसमें इंग्लिश पढ़ाने वाले हैं, सोनम मैम आपको इसमें करंट अफेयर्स पढ़ाने वाली हैं, और आपकी जो पेडागॉजी और टीचिंग एप्टीट्यूड बचता है वो वाली चीज़ें अगर आएंगी तो इसमें एड ऑन की जाएंगी, वैसे एड ऑन नहीं होंगी क्योंकि टीचिंग एप्टीट्यूड वगैरह आने की संभावना नहीं है। तो ये सारे सब्जेक्ट्स आपके रहने वाले हैं, ठीक है, ये सारे सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे। अब कैसे आप लोग देख सकते हैं कि क्या क्या आपको मिलेगा इसमें, ठीक है, तो आप लोगों को मैं बता दूं, इसमें डाउट सेशन होंगे, मैं पढ़ाऊंगी, पीडीएफ नोट नोट्स दिए जाएंगे, प्रैक्टिस के लिए मैं आपको क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कराऊंगी इसमें, और साथ में आपकी पूरा का पूरा syllabus का जितना भी पीडीएफ है वो आप लोगों को दिया जाएगा। स्टडी प्लान के लिए आप यहाँ पर क्लिक करिएगा तो स्टडी प्लान आपके सामने खुल के आ जाएगा कि मैं म्यूजिक में आपको क्या क्या पढ़ाने वाली हूँ। पूरा स्टडी प्लान आप यहाँ से देख सकते हैं। पेपर वन के लिए मैं क्या क्या चीज़ें आपको पढ़ाने वाली हूँ, सारी चीज़ें कवर अप कराऊंगी, डोंट वरी। इससे आपको बीपीएससी ट्री थ्री में भी हेल्प मिलेगी, डीएसएसबी में भी हेल्प मिलेगी, और भी सारे एग्जाम्स में आपको यहीं से हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो आपको अलग से कुछ नहीं करना है इसके लिए। तो आपको करना क्या है, कैसे इस बैच को ज्वाइन करेंगे, ऊपर स्क्रॉल करिएगा। जब ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो आपके सामने यहाँ बाय नाउ का ऑप्शन आएगा, ऐसे इस पर क्लिक करिएगा।
बाय नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ लिखा होगा enter coupon code. Direct continue मत कर देना वरना दो हजार रुपए कट जाएंगे। कैसे होगा? हाँ बिल्कुल हेल्प होगी, 200% हेल्प होगी। म्यूजिक इज लाइफ जी, जनक से आपको बीपीएससी में भी हेल्प मिलेगी, डीएसएसबी, केवीएस, एनवीएस, यूपीटीजीटी कहीं के लिए भी तैयारी कर रहे हैं आप, टीजीटी पीजीटी के लिए आपको बराबर हेल्प मिलेगी, ठीक है। 50 नंबर के लिए मधु जी आपको मैथ्स पढ़नी पड़ेगी, थोड़ा सा रीजनिंग वगैरह पढ़नी पड़ेगी, ठीक है, और आपको इंग्लिश हिंदी पढ़नी पड़ेगी, करंट अफेयर्स पढ़ने पड़ेंगे, जनरल स्टडीज, वो सारी चीजें आप लोगों को स्वयं से किताबें खरीद कर पढ़नी होंगी अगर आप जनक में नहीं पढ़ रहे हैं तो। और अगर आपने जनक ज्वाइन किया तो कुछ नहीं करना है, सारे टीचर्स आपको यहाँ स्वयं पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ एंटर कूपन कोड पर क्लिक करिएगा और इसमें आप लोगों को मेरा मेंटोरशिप कोड है वाई सात सौ चालीस। क्या है मेरा mentorship code? Y seven four zero, Y सात सौ चालीस मेरा मेंटोरशिप कोड है। आप मुझसे जुड़ सकते हैं इस कोड के माध्यम से, ठीक है। और इसको जैसे ही आप अप्लाई करेंगे ये अट्ठारह सौ उनतालीस रुपये में आपको दिख रहा है, यही बैच आपको सत्रह सौ उनसठ रुपये में भी पड़ सकता है। कैसे? अगर सेम बैच आप लोग यही वाला बैच अट्ठारह सौ उनतालीस में ना लेकर सत्रह सौ उनसठ रुपये में चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, उसके लिए आप अड्डा 24/7 का ऐप डाउनलोड करेंगे, ठीक है। ये ऐप आपको कहाँ से मिलेगा? प्ले स्टोर से आप ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड करिएगा। डाउनलोड करने के बाद में बिल्कुल जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पर तरीका बताया वैसे ही आप लोगों को वहाँ भी बैच खोजना है, उसी तरीके से आपको बैच मिल जाएगा। वहां पर आपको कॉइन लगाने के लिए बोलेगा, वो भी लगाना। जहां आपको कोड लगाने के लिए बोले, कूपन कोड, कूपन कोड की जगह मेरा मेंटोरशिप कोड वाई सात सौ चालीस है, दोनों अगर आप लगा देते हैं तो मेरी मेंटोरशिप भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी और साथ ही साथ आप लोगों को ये बैच सत्रह सौ उनसठ रुपये में अवेल भी हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं, सी डी पी सही है क्या पचास नंबर के लिए? मैं समझी नहीं मधु जी आप किस किताब की बात कर रही हैं। बाकी आप लोग अगर तैयारी करना चाहते हैं तो मैंने दोनों माध्यम आप लोगों को तैयारी के बता दिए हैं, आप दोनों में से किसी भी माध्यम को चूज कर सकते हैं तैयारी के लिए, और दोनों में से कोई भी माध्यम आप चूज करते हैं निश्चित तौर पर सफलता आप लोगों को मिलेगी। बस निरंतर रहिएगा, ठीक है। निरंतर रहेंगे तो आप लोगों को सफलता मिल ही जाएगी। और साथ ही साथ आप लोग अगर जनक से जुड़ना चाहते हैं तो 26 दिसंबर से जनक शुरू हो रहा है, पहले ही जुड़ जाइएगा, कहीं आपको मौका नहीं मिला तो फिर आ, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी, ठीक है। फीस हो जाएगी आपकी सत्रह सौ उनसठ रुपये, उसमें आपके सारे सब्जेक्ट्स होंगे, सारा स्टडी मटेरियल होगा, ठीक है। कॉइन की जगह महेश जी आपको दी गई होगी, अभी फ़ोन में दिखा पाना तो थोड़ा संभव नहीं है, जब आप फ़ोन से करेंगे और ऐप से जुड़ेंगे तो आप लोगों को कॉइन्स की ऑप्शन अपने आप वहां पर आएगा, ठीक है। चलिए, यूट्यूब की क्लासेस से राजेश जी तैयारी हो सकती है, लेकिन उसके लिए आपको बुक्स पढ़नी होंगी साथ साथ, खाली आप YouTube से तैयारी करेंगे तो आप लोगों को काफ़ी लैग मिलेगा। बहुत सारे बच्चों ने YouTube से तैयारी की, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उन लोगों ने साथ में किताबें भी प्रेफर की हैं। तो मैं किताबें आप लोगों को बिल्कुल प्रेफर कर रही हूँ। साथ साथ आप लोग किताबें और मेरा YouTube सेशन अगर रोजाना देख रहे हैं तो निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी, लेकिन बाकी सब्जेक्ट्स का भी थोड़ा थोड़ा साथ में तैयार करते रहिएगा, ठीक है। चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी सही नहीं, पचास नंबर के लिए सीडीपी नहीं भाई, सीडीपी नहीं आएगा मधु जी, बहुत कम उम्मीदें हैं, ठीक है। तो ये तरीका है, आप लोग बिल्कुल ज्वाइन करना चाहें तो कर सकते हैं, और अगर स्वयं से तैयारी करना चाहें तो उसका भी मैंने आपको तरीका बता दिया है। आप लोग दोनों में से कोई भी तरीका अपना सकते हैं। हाँ, रोजाना क्लास का टाइम वही रहेगा। <coughs> क्लास का टाइम किसी को नहीं भूलना है। क्लास रोजाना कितने बजे से होगी? YouTube पर आपको रोजाना क्लास मिलने वाली है तीन बजे से पाँच बजे तक, ठीक है, रोजाना सोमवार से शुक्रवार, सोमवार से लेकर शुक्रवार तक रोजाना आपकी क्लासेस रहेंगी। आप लोगों को क्लासेस में आना नहीं भूलना है, रोजाना तीन बजे से पाँच बजे शाम को, ठीक है। चलिए, गायन वादन में पेपर एक ही होता है दिशु, मैं बता दूं थोड़ा सा इसके विषय में भी। देखिए, पेपर गायन और वादन दोनों का पेपर एक ही रहेगा, अलग अलग नहीं है। नृत्य का पेपर अलग आएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नृत्य का पेपर अलग आएगा, ध्यान रखिएगा, नृत्य अलग से आएगा, ये अलग होगा, ये गायन वादन में नहीं होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान देना आप लोगों को इन चीजों पर। हम्म आ, हाँ, गायन वादन म्यूजिक में अंतर नहीं है, म्यूजिक में एक ही जैसा है, ठीक है। बुक के लिए प्रियंका मैं ऑलरेडी आपको अभी पाँच मिनट पहले बता चुकी हूँ कौन कौन सी किताबें आप लोगों को लेनी है। आप लोग चाहें तो वो किताबें सारी परचेज कर सकते हैं और साथ में यूट्यूब का सेशन कंटिन्यू रखिएगा, ठीक है। चलिए, हम लोग मिलेंगे। दोनों पेपर आप यूट्यूब में नहीं, राजेश जी दोनों यूट्यूब पर पेपर वन पेपर टू के क्वेश्चंस तो मैं आपको दोनों के कराऊंगी, लेकिन सिर्फ प्रश्न करा पाऊंगी, यहाँ पर थ्योरी नहीं हो पाएगी। मैं पहले ही बता दूं आप लोगों को, क्योंकि कुछ चीज़ें हम मेरे लिए भी हैं, कुछ चीज़ें मेरी भी रिस्ट्रिक्टेड हैं। जो चीज़ें मेरे हाथ में हैं, जैसी जैसी मदद मैं आपकी कर सकती हूँ वो सारी मदद मैं आपकी ज़रूर करूँगी, उसके लिए मैं पीछे नहीं हटूंगी, जैसे मैं ऑलरेडी करती भी आ रही हूँ। प्रश्नों के माध्यम से मैं बिल्कुल आप लोगों की मदद करूंगी यूट्यूब पर, ठीक है। प्रश्न आपके टॉपिक वाइज चलते रहेंगे, जैसे कि मैं बोल रही हूँ कि टॉपिक वाइज हम लोग क्वेश्चंस यूट्यूब पर करते रहेंगे, ठीक है। चलिए <clears throat> आ, अब हम मिलेंगे कल अपने नियत समय पर, वही तीन बजे से पाँच बजे। हाँ, हो सकता है आज मैं syllabus पर बात करूं, अगर syllabus पर बात करूंगी तो आप लोग Bihar Adda247 के यूट्यूब चैनल पर लाइव क्लासेस को देखते रहिएगा। क्लासेस कैसे जुड़ सकते हैं आप क्लासेस से वो भी बता देती हूँ, बहुत सारे बच्चों को क्लासेस से जुड़ने का तरीका भी नहीं मालूम है, तो वो थोड़ा सा मैं बता दूँ कैसे आप लोग जुड़ सकते हैं। तो देखिए, अगर आप क्लासेस से जुड़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पर जाकर खोजिएगा Bihar Adda247। आप क्या आ, क्या चूज करेंगे? आपको चूज करना है Bihar Adda247, ठीक है। जब आप इसको चूज करेंगे तो आपके सामने पहला ही ऑप्शन खुल के आएगा, यही हमारा चैनल है। इस चैनल पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाता है, ठीक है। और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन का बेल आइकन दिया होता है, यहाँ तो नहीं दिया लेकिन वैसे दिया होता है। अब आपको क्या करना है, होम पर जाइएगा। होम पर जाने के बाद थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो देखिए Bihar STET 2023 रिक्रूटमेंट notification वगैरह सारी चीजें यहाँ दी गई हैं। उसके बाद STET पेपर वन, पेपर वन की क्लासेज हैं, STET पेपर टू की क्लासेज हैं। जब आप पेपर वन पर ही जाएंगे तो पेपर वन पर ही जाने पर आप लोगों को यहाँ पर देखिए लिखा है ना Bihar STET पेपर वन की क्लासेज हैं सारी। <clears throat> तो देखिए आप लोगों को ये मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, Bihar STET पेपर वन। एक मिनट रुकिएगा, यहाँ होम पर जाना है, होम पर जाना है और होम पर जाने के बाद में ये लिखा है पेपर वन, ठीक है। इस पर यहाँ देखिए व्यू फुल लिस्ट प्लेलिस्ट पर क्लिक करिएगा। यहाँ आपको मेरी अभी दो ही वीडियोस हैं इसकी, क्योंकि हमारी दो ही एग्जाम की दो ही क्लासेस हुई हैं। एक मैंने आप लोगों की मैराथन ली थी तीन दिन पहले, शनिवार वाले दिन, और एक आज हमारी क्लास हुई है, ठीक है। इसी में आपको सारी की सारी पीडीएफ्स भी इसी के साथ ऐसे ही प्रोवाइड कराई जाएंगी, ठीक है। तो सारी की सारी चीजें आप, ऑफलाइन क्लास नहीं होती है महेश जी, क्लास तो ऐसी ही है, लेकिन ऑफलाइन ऑनलाइन में कोई फर्क आपको नजर आएगा नहीं, ठीक है। सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को ऐसी उपलब्ध कराऊंगी कि आप लोगों को पेड क्लासेस में बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि आप ऑफलाइन पढ़ रहे हैं ऑनलाइन, ठीक है। मेरी पूरी कोशिश रहती है ऐसी। दीपू जी उसके लिए आपको मार्केट में पता करना होगा बुक के लिए, ठीक है। तो ये आपकी क्लासेस हैं, कैसे मिलेंगी वो मैंने तरीका बता दिया है। बाकी आप लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो, यहाँ शॉर्ट्स दिए हैं ना, ऐसे शॉर्ट्स के माध्यम से आपको सारी चीज़ें बताई जाती हैं। अलग अलग टीचर्स आपको अलग अलग शॉर्ट्स के माध्यम से सारी चीज़ें बताते हैं कि आपको अब किस चीज़ के लिए कौन सी चीज़ तैयारी करनी है, है ना। तो हम लोग मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे, कल मिलेंगे अपने नियत समय पर। और आज शाम को हम लोग बात कर सकते हैं syllabus पर, तो आप लोग एक बार शॉर्ट्स के माध्यम से देखते रहिएगा। अगर मैं शॉर्ट्स आ, कोई भी मतलब इस तरीके का syllabus वाली बात मुझे करनी होगी तो मैं शॉर्ट्स के माध्यम से आप लोगों को बता दूंगी, ओके। चलिए मिलेंगे कल वैसे तीन बजे नियत समय पर। और अगर कोई इन्फॉर्मेशन देनी होगी तो आप शॉर्ट्स पर ध्यान देते रहिएगा, वहां से आप लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि कोई नई चीज मैं आप लोगों को कराने वाली हूँ या नहीं। तब तक के लिए आप सभी लोगों का शुक्रिया और धन्यवाद।